Atharvaveda में जादू टोना बहुत है।
जादू टोना मतलब प्रॉपर किसी को वश में करने वाला।
हाँ हाँ हाँ, तावीज बांधिए, पड़ोसी की गाय कैसे चुराई जाए।
अच्छा,
एक हुआ कि आप किसी का बुरा चाह रहे हैं,
Black Magic.
उसको Black Magic कहते हैं। तो वो ये है कि आ, हमारे पड़ोसी की बेटी है, वो मुझे घास नहीं डालती है, वो मेरी तरफ आकर्षित हो जाए तो चलो ये कर दो तो वो हो जाए, या उसका हस्बैंड नपुंसक हो जाए।
हाँ जी, हम्म, हाँ जी,
ये मैं आपको एग्जाम, हाँ हाँ नो जो है उसमें मैं वो एग्जाम्पल नपुंसक वाली चीज़ है।
एग्जाम्पल दे रहा हूँ बट हाँ ठीक है। अच्छा ये अ, अच्छा।
जादू अथर्ववेद में एक थ्योरी है कि Indus Valley Civilization हम लोगों की ओरिजिनल सिविलाइजेशन थी और आर्यंस ने आके उसको डिस्ट्रॉय कर दिया। 800 साल तक मुस्लिम रूल रहा है इंडिया में। अगर तुम्हें अपने धर्म पर विश्वास है तो इतना तो मालूम होगा कि जब वो लोग नहीं कर पाए by force, when they were ruling you, when that madman Aurangzeb was ruling you for 50 years, 49 to be exact, when India didn't get converted into a majority, भूल जाओ 90%, इक्यावन परसेंट भी मुसलमान नहीं बने, तो आज कैसे हो जाएंगे? आपको क्राइस्ट में विश्वास करना पड़ेगा, ये मानना पड़ेगा कि Christ was a messenger of God. आपको ये मानना पड़ेगा कि Bible is word of God. Hinduism में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। ये कहीं नहीं कहा गया कि आप अगर Vedas को नहीं पढ़ेंगे तो आप हिंदू नहीं हैं, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। It is such a beautiful concept.
नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अक्षित और Tail of Thoughts पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का पॉडकास्ट ना थोड़ा सा अलग है क्योंकि आज हमने स्टोरीज और कहानियों को ना सुनते हुए बल्कि अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को इस्तेमाल करते हुए Hinduism और Sanatan Dharma के रिचुअल्स और उनके पीछे के कारणों को समझने की कोशिश की है। दोस्तों आज के हमारे गेस्ट हैं Ashok Mishra जी, जिन्होंने ये किताब Hinduism rituals reasons and beyond लिखी है। इनकी थोड़ी सी इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। ये है एक इंजीनियर जिन्होंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की है, दो बार पोस्ट ग्रेजुएशन की है और आज भी अपनी एक फर्म चलाते हैं जिसमें ये इलेक्ट्रॉनिक्स के इक्विपमेंट्स बनाते हैं। पर पता है उसी के साथ साथ इन्होंने हमारे Religion, हमारे धर्म, Sanatan Dharma को समझने की कोशिश करने के साथ साथ रिसर्च करना शुरू कर दी, जिसका रस जब उन्होंने निकाला तो ऐसी एक किताब बनाई। और पता है इस किताब को लिखने के लिए उन्होंने आठ साल की रिसर्च की है। मतलब समझ रहे हो, ये जो एक घंटे का हमारा कॉन्वर्सेशन हो रहा है ना, उसमें आठ साल की रिसर्च के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। बाकी इस पॉडकास्ट में हमने Vedas की बात की है, Mathematics की बात की है, Black Magic की भी बात की है, और तो और बाद में Indus Valley Civilization के बारे में भी समझने की कोशिश की है। और क्योंकि मैं भी एक इंजीनियर हूँ तो हमारी जो एक कनेक्ट, एक जो बॉन्ड बना था ना आशोक जी के साथ, वो बहुत बढ़िया था। बाकी बस मुझे मत सुनो, अशोक जी को सुनो। मेरा नाम है अक्षित, पॉडकास्ट का नाम है Tail of Thoughts, जो शुरू होता है इन तीन दो एक। मैं आपको ये बोलना चाहूँगा, congratulation on writing this book and thank you <laughs> आपने ये बुक लिखी है। Guys, Hinduism Rituals reason and beyond हम आ गए हैं अशोक जी के साथ। मैंने आपको बोला था कि मैं अशोक जी के साथ एक पॉडकास्ट करना चाहता हूँ और अशोक जी हमारे साथ आज हैं और उनकी किताब के बारे में ही आज हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अशोक जी, सबसे पहला मेरा प्रश्न यही रहेगा आपसे कि आपकी किताब की शुरुआत में ही पहला पार्ट है, पहले पार्ट के चैप्टर नंबर टू में ही आप बोल रहे हो Hinduism is a dharma not a religion. तो कैन यू प्लीज़ एलैबोरेट, आप इसको बता सकते हो अच्छे से कि क्या है इसका मतलब, मतलब धर्म और Religion में फ़र्क क्या है आपके हिसाब से?
Okay, so I will be addressing you as Akshit, all right.
हाँ जी।
तो अक्षित, धर्म और Religion में फंडामेंटल डिफरेंस है,
हम्म।
रेडिकल इन द सेंस कि धर्म एक बहुत वाइड एनकम्पेसिंग चीज़ है,
हम्म।
एक इतनी बड़ी चीज़ जिसमें धर्म एक छोटा सा पार्ट है।
ओके।
जैसे एक घर में एक कमरा हो, बेडरूम, और हम उसी को पूरा घर कहें, ये उतना ही गलत होगा।
हाँ जी।
तो धर्म पूरा घर है। अब धर्म क्या है ये सवाल आता है।
हाँ जी।
तो अब इंडिया में बहुत from very very long time जब से टेक्स्ट अवेलेबल हैं, और सबसे पहले टेक्स्ट जो अवेलेबल हैं वो हैं ऋग्वेद, oldest text.
हाँ जी।
They are arguably oldest text of any religion in the world. Not only India के ही नहीं, वो तो दुनिया में सबसे पुराने टेक्स्ट अगर हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी। रिटन टेक्स्ट जो है, जो किसी मैनकाइंड ने लिखे हैं, है ना?
तो अब उसमें उस समय से जो एम्फेसिस है Vedas के पीरियड से ही,
हाँ जी।
वो एम्फेसिस रहा है कि what is the right course, righteous action, क्या चीज़ सही है,
ओके।
सही चीज़ का अनुसरण करना। तो ये Religion नहीं है। जो Religion ये है कि आप चर्च में गए या आपने एक किताब किसी पैगंबर ने दी है, उसमें जो भी उसमें लिखा है डूज एंड डोंट्स, आप उसका फॉलो कर रहे हैं, जैसे क्रिश्चियनिटी या इस्लाम या गुरु ग्रंथ साहब या ये सब ऐसे Religion हैं जिनमें एक व्यक्ति विशेष द्वारा, वो व्यक्ति चाहे भगवान का ही स्वरूप क्यों न रहा हो या हम ऐसा मानते हों,
हम्म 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 हम्म
उन्होंने क्या कहा उन्हीं की बातों का अनुसरण करना, और उनके दिए हुए मैसेज का और उनके दिए हुए मैसेज के डूज एंड डोंट्स का अनुसरण करना ही धर्म था। आप ऐसा नहीं हो सकता कि आप कहें कि मैं क्रिश्चियन हूँ और मैं मंदिर में जाके पूजा कर रहा हूँ। That is not permitted.
Okay.
So this is what I mean by dos and don'ts. आपको क्राइस्ट में विश्वास करना पड़ेगा, ये मानना पड़ेगा कि Christ was a messenger of God.
हाँ जी।
आपको ये मानना पड़ेगा कि Bible is word of God. आप समझ रहे हैं?
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
Hinduism में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। आपको कुछ नहीं मानना है। आपको ये भी नहीं मानना है कि भगवान है। अब आप इसका अंतर समझिए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि न तो इसमें किसी एक व्यक्ति विशेष, पैगंबर विशेष या किसी खास किताब, बुक या किन्हीं सेट ऑफ नियम का पालन करना आवश्यक है या किसी ढंग से पूजा करने का आदेश है, जिस अगर आपने वो नहीं किया तो आप उस धर्म के नहीं रह जाते, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ जी। अच्छा।
तो इसमें यह ज़रूर है कि आपको क्या करना है और क्या नहीं, क्या उचित है क्या अनुचित है।
हाँ जी।
तो पूरा एम्फेसिस इस पर है कि what is the righteous course. आप पिता हैं तो आपका क्या धर्म है पुत्र के लिए, पुत्री के लिए, पत्नी के लिए, अपने भाई के लिए, अपने गुरु के लिए, अपने पड़ोसी के लिए, अपने समाज के लिए।
करेक्ट।
As a father, as as a father your duty toward your son, वो पितृधर्म हो गया।
तो वो भी क्या अ, एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि इस तरीके से ही करना है? आई मीन ऋग्वेद में।
इस तरीके से ही करना है नहीं है, इस तरीके से ही करना है नहीं है।
अच्छा।
उसमें यह है कि पिता का धर्म यह है कि वो ये ये करे।
ये ऋग्वेद में हो, मतलब ये सारे ये Hinduism हम
नहीं, ये ऋग्वेद में नहीं है। ये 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 धर्म और मैं आपको धर्म और Religion का फ़र्क बता रहा हूँ।
Religion के बारे, हाँ, ओके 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 ओके।
तो मैं केवल ये कह रहा था कि वेद काल, वैदिक काल से ही ये डिस्टिंक्शन बड़ा क्लियर हो गया।
हम्म।
ये कहीं नहीं कहा गया कि आप अगर Vedas को नहीं पढ़ेंगे तो आप हिंदू नहीं हैं, ऐसा कहीं नहीं लिखा है।
अच्छा।
ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि अगर आप Vedas में विश्वास नहीं करते हैं तो आप हिंदू नहीं रह जाएंगे। आप, आपने वेद पढ़े हैं? नहीं पढ़े होंगे, ज़्यादातर लोगों ने नहीं पढ़े।
Vedas को तो नहीं पढ़े मैंने।
मैंने भी वेद इसलिए पढ़ा कि because of my academic interest, इसलिए नहीं कि मैं हिंदू हूँ मुझे वेद पढ़ना है और अगर मैंने हिंदू होते हुए वेद नहीं पढ़ा तो मैं हिंदू नहीं रह जाऊँगा, ऐसा नहीं है। अगर आपने कुरान नहीं पढ़ी और आप ये कह रहे हैं मुझे कुरान में इंटरेस्ट नहीं है तो आप मुसल मुस्लिम नहीं रह जाएंगे।
हम्म। हम्म।
आपको उसमें फेथ एक्सप्रेस करनी पड़ेगी कि it is word of God.
तो मैं केवल ये अंतर बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर कोई रेस्ट्रिक्शन इस तरह से नहीं है कि ये ये चीज़ आप करिए तब तो आप हिंदू हैं, और ये नहीं किया तो आप हिंदू नहीं रह गए। तो ऐसा कोई इंजंक्शन नहीं है, ऐसी कोई प्रिस्क्रिप्शन नहीं है। केवल ये बताया गया कि आप का पुत्र के रूप में, पिता के रूप में, पड़ोसी के रूप में, माँ के रूप में, बहन के रूप में क्या धर्म है, मतलब क्या कर्तव्य है, क्या आपको राइटियस कोर्स है। तो if you are a student तो आपको पढ़ाई के लिए क्या आपका धर्म है, आप अगर स्टूडेंट हैं तो गुरु के लिए आपका क्या धर्म है, समाज के लिए क्या धर्म है।
अच्छा, ठीक है।
तो ये धर्म से, Religion से बहुत बड़ी चीज़ हो गई है एकाएक। <laughs> आप उसमें पूजा करते रहिए, आप जाके आरती करिए या यज्ञ करिए या कुछ करिए, वो वो आपका Religion रिलीजियस पार्ट हुआ। बाकी जितनी लिविंग है कि आप संस्कार अपने पालन करिए, अगर परिवार में माता या पिता की मृत्यु हो गई है, अगर माता या पिता की मृत्यु हो गई है तो जाकर के उनका अंतिम संस्कार कीजिए।
माइक थोड़ा सा पास कर लीजिए। हम्म।
अगर आप हिंदू हैं तो आप ज़रूर करेंगे। तो जो इस तरह की चीज़ें हैं ये उसमें दी हुई हैं कि आपका क्या राइटियस ड्यूटी है।
जो धर्म है मेरा।
हाँ, वो वो कहलाता है धर्म।
अच्छा,
अब आप गीता में भी देखिए ना, जब श्री कृष्ण उनसे कहते हैं कि अर्जुन तुम्हारा ये धर्म है, तो वो ये नहीं कह रहे कि जा कर के यहाँ पर अश्वमेध यज्ञ करो, वो ऐसा नहीं कह रहे।
धर्म है, लड़ाई करो। करेक्ट।
वो कह रहे हैं कि तुम्हारी इस वक्त क्या ड्यूटी है,
हाँ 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 जी,
तुम क्षत्रिय कुल के हो, तुम्हारा इस वक्त धर्म ये है कि ये भूल जाओ कि सामने कौन खड़ा है, तुम्हें सत्य का पक्ष लेना है, और अगर सत्य का पक्ष ले रहे हो तो युद्ध करो, चाहे वो तुम्हारे चाचा, भाई, दादा जो भी हैं।
हाँ जी। दादा परदादा जो भी हैं।
तो धर्म के लिए वो वो कोई कुछ नहीं रह गया, धर्म श्रेष्ठ हो गया। तो ये जो धर्म की महत्ता है ये निहित है सनातन धर्म में, और इसीलिए इसको सनातन धर्म कहा जाता है। हिंदू धर्म तो हम लोग लूजली स्पीकिंग कहते हैं ना, हिंदू तो शब्द ही बहुत बाद में आया।
हाँ जी, वो इंदु इंडस रिवर के बोलते हैं कि वहाँ से उठाया गया है।
तो हाँ, तो उसके बारे में तो खैर अलग चर्चा है, अगर आप चाहेंगे तो हम लोग बात करेंगे।
हाँ, आएंगे उसके ऊपर भी आराम से, कोई बात नहीं।
हाँ, परंतु जो हिंदू शब्द है वो तो हम लोग एनाक्रोनिस्टिकली यूज़ कर रहे हैं पहले के पीरियड के लिए, जब था ही नहीं हिंदू वर्ड, पर वो इसलिए कर रहे हैं कि हम लोग आपस में एक दूसरे को हिंदू कहते हैं, तो तो समझ के लिए कर रहे हैं।
हाँ, समझ समझ के लिए।
तो इसलिए हिंदू शब्द तो आ, नहीं, पर मैं तो सनातन धर्म ज़्यादा उचित वर्ड समझता हूँ।
बोलना प्रेफर करूँगा।
और सनातन का मतलब है फ्रॉम टाइम इमेमोरियल, जो हमेशा से रहा। तो धर्म तो मनुष्य जाति का हमेशा से रहा है। अगर आप पैदा हुए तो आप किसी के बेटे हैं, और अगर बेटे हैं तो आपकी ड्यूटी हो गई अपने माँ के प्रति, अपने बाप के प्रति,
हाँ, अपने माँ बाप के भी, माँ बाप के प्रति, अपने आसपास के सराउंडिंग्स के प्रति, समाज के प्रति।
समाज के प्रति, तो सबके प्रति। It is such a beautiful concept.
ठीक है। और इसमें फिर Religion का एक छोटा सा जो अंश है वो क्या कह, कहलाता है?
अब ये देखिए, ये, ये बहुत ही आपने इतना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन किया, इस पर बहुत शोध हुआ है कि फिर हिंदू लोगों का Religion का इक्विवेलेंट क्या है? कोई नहीं।
अच्छा,
बहुत ही ताज्जुब की चीज़ है ये। इतना आप इसको इस, इस रूप में देखिए कि उनका लाइफ को देखने का नज़रिया इतना अलग था।
ऋषियों का, उस समय के लोगों का।
हाँ, जो हम लोग के पूर्वज थे उनका नज़रिया इतना डिफरेंट था कि उनके लिए यही इम्पोर्टेंट था कि आप सही चीज़ सही समय पर सही व्यक्ति के साथ कैसे करें।
ठीक है। हम्म हम्म
Life was all about that.
हम्म।
उसमें जो आप पूजा और वो कर रहे हैं वो अनुष्ठान कर रहे हैं आप, उसका सही शब्द तो अनुष्ठान है, because that is ritual.
correct Correct.
तो आप जाकर के यज्ञ करिए, ये नहीं कहा गया कि यज्ञ का स्थान नहीं है, यज्ञ का बहुत स्थान है, बहुत बड़ा महत्व है।
हाँ।
बैठ के मंत्र का जाप करने का बहुत बड़ा स्थान है,
हाँ।
रोज स्नान करके पूजा करने का आजकल के युग में जो पूजा का समय आ गया है, आइडल वर्शिप जिसको हम कहते हैं, मूर्ति पूजा, उसका बहुत बड़ा स्थान है।
हाँ जी।
पर वो Religion नहीं है हम लोगों का, वो धर्म नहीं है, वो धर्म का एक हिस्सा है कि कि ये भी आपको करना है।
हाँ। अंश है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। भक्ति योग जिसको हम कहते हैं,
हाँ, आप, हाँ, भक्ति योग या जो, जो भी आप उसमें विश्वास करते हैं, और अगर आप सांख्य में विश्वास करते हैं तो कुछ भी नहीं, फिर तो आपके लिए unalloyed pure consciousness is Brahma.
वो तो देख जो छह दर्शनों के हम बात करेंगे तो करेंगे, उसके बारे में, छह दर्शनों के बारे में बात करेंगे
हाँ, तो हाँ, हाँ, आप फिर तो हाँ, तो वो तो अलग चीज़ हो गई। तो ये बहुत आपने इतना बढ़िया शुरुआत करी है, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हम अपने धर्म को संकुचित ना करें।
कि धर्म और आ,
आजकल ये जो ये डिबेट होती रहती है, मुझे सुन के इतना कई दफ़ा वो लगता है कि हम कि कोई इतना बड़ा है वो अपने को कह रहा है हम ये क्यों नहीं करना चाहते।
इतने से है।
अरे <laughs>
हाँ,
अरे वो देखो वो लोग तो जाते हैं अपने धर्म स्थल पर हर शुक्रवार को या हर इतवार को और या हर सोमवार को, और हम लोग नहीं अपने बच्चों को सिखाते। अरे हम लोग बच्चों को क्या नहीं सिखाते हैं? हम लोग बच्चों को वो सिखाते हैं जो सबसे आवश्यक है उसका सीखना।
उसे अपने हाँ, कि उसे ये सारे धर्म करने हैं, माँ बाप का पुत्र धर्म निभाना है, हम्म, शिष्य धर्म निभाना है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, वो जाके अगर वो करके आ जाए मंदिर में मंगलवार के दिन और हनुमान चालीसा पढ़ के आ जाए, और अगर वो अपने पिता के प्रति ठीक व्यवहार नहीं कर रहा तो वो अपना वो सनातन धर्म का पालन नहीं कर रहा है।
हाँ, नहीं कर रहा है। हाँ जी।
तो कितनी वृहत चीज़ है, सोचिए आप।
हम्म
ये सब देखिए, ये तो एक तरतीब से हुआ धीरे धीरे कि इसमें ये भी है, इसमें ये भी, ये तो इवोल्यूशनरी चीज़ है ना। शुरू में ही तो सब चीज़ नहीं आ गई। ये सोचना गलत होगा कि फ्रॉम डे वन ये एक पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आके रख दिया गया, ऐसा तो नहीं हुआ।
हम्म। Vedas में भी ये देखने को मिलता है ना कि ऋग्वेद में कस्टम्स को ज़्यादा महत्वता, यज्ञ को ज़्यादा महत्वता दी गई है।
देखिए पूरा जो सॉरी,
फिर नहीं नहीं, मैं वही ये आप बोलो, कंटिन्यू करो।
तो देखिए ऋग्वेद तो वेद ही है यज्ञ का।
हाँ जी।
पूरी वैदिक सोसाइटी वॉज यज्ञ बेस्ड सोसाइटी।
ठीक है।
उस टाइम में यज्ञ ही सेंट्रल था।
हम्म।
अगर आप Hinduism कहें, सनातन धर्म को, तो उस टाइम में पूरी सोसाइटी यज्ञ सेंट्रिक सोसाइटी थी।
हम्म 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 हम्म
वो यज्ञ सेंट्रिक सोसाइटी धीरे धीरे इवॉल्व हुई अनुष्ठान से, रिचुअल से, कि आपने वेदी बनाई, उसमें लकड़ी रखी, उसमें आहुति दी, उसमें देवताओं का आवाहन किया।
हम्म।
यही है ना यज्ञ।
करेक्ट।
तो यज्ञ याग,
माइक को थोड़ा सा पास कर लो ना और हाँ थोड़ा सा और हाँ ठीक है।
यज्ञ याग या होम, तो जो ये चीज़ है ये तो वैदिक सोसाइटी का मूल है।
यज्ञ।
हाँ, अगर आप वेद वैदिक सोसाइटी में से यज्ञ निकाल दें तो बहुत कुछ, बहुत कम बाकी रह जाता है। एंटायर थिंग रिवॉल्व्स अराउंड यज्ञ।
यज्ञ हमें ये सिखाता है ना कि अ, देना, मतलब जैसे अ, बोलते हैं ना आहुति देना, तो आहुति देने का ये सिग्निफिकेंस बोल सकते हैं क्या कि हम अपना कुछ ऐसे द, the, दे रहे हैं, अग्नि को दे रहे हैं, अग्नि को प्रदान कर रहे हैं।
हाँ हाँ, देखिए इन सब चीज़ों के बहुत इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं, पर जो बेसिक जो बेसिक है वो ये है कि अगर आप देवी देवताओं को कोई चीज़ देना चाहते हैं, अगर आप किसी वीआईपी को कुछ देना चाहते हैं, किसी को जिसको आप बहुत आदर करते हैं, प्रेम करते हैं, अगर कुछ देना चाहते हैं तो आप क्या देंगे?
हम्म। हाँ जी।
आप उसकी उसकी बर्थडे है तो उसको जाके अच्छी गिफ्ट देंगे।
हाँ जी।
अगर आपका बॉस है तो आप जा कर के उसको विश करेंगे, फूल देंगे, इस तरह की चीज़ें देंगे।
हम्म हम्म।
अगर आप ऐसे आदमी को उसके अपने घर बुलाएंगे तो आप उसको वही चीज़ें देंगे जो आप समझते हैं आपको प्रिय हैं, तो आपको लगता है कि उसको भी वही प्रिय होंगी, या आपको मालूम है उसको वो चीज़ प्रिय होंगी, यही करते हैं ना।
हाँ जी हाँ जी।
तो जब देवताओं का आवाहन किया जाता है तो देवताओं तक आप कोई भी गिफ्ट कैसे पहुंचाएंगे? देवता तो दिखाई नहीं दे रहे हैं,
डायरेक्टली हमारे पास तो आएंगे नहीं वो। हाँ।
तो उनके पास पहुंचाने का माध्यम है केवल उन चीज़ों को अग्नि में अर्पित करना, जहां से वाष्पीकृत होकर के वो उनके पास पहुंच जाएं।
हम्म हम्म।
और सो दे थॉट कि उस टाइम में घी खुद को बहुत पसंद था, मक्खन, दूध, फल, फूल, ये सब चीज़ें वैदिक काल के लोगों को खुद पसंद थी।
पसंद थी तो उन्होंने सोचा कि हाँ,
तो अब अपने से पावरफुल जो हैं, और देवता तो
काफ़ी मतलब पावरफुल थे।
इतने पावरफुल है कि कुछ कहा ही नहीं जा सकता, तो अगर उनको देना है तो आप क्या देंगे? तो उनको देने के लिए माध्यम की ज़रूरत है, ले जाकर के कहाँ रख देंगे? तो उनको देने का माध्यम बना अग्नि। तो अग्नि को भी देव कहा गया। देखिए, देव वर्ड का ऐसा मेरा मानना है कि जो देव, इसका द्या से इसकी उत्पत्ति हुई है, देना, देना।
हाँ जी। दिया दिया मतलब अच्छा देना।
तो जो भी कोई चीज़ हमको दे वो देव कहलाया।
हम्म हम्म। ओके।
अब अगर नेचर में या वायु या क्लाउड्स या सूर्य, जो जो हमें कुछ ना कुछ तो दे ही रहे हैं सब।
या फिर अग्नि सूर्य जो भी है दे रहे हैं। हाँ।
बादल हमको वर्षा दे रहा है, जल दे रहा है, सूर्य हमको एनर्जी दे रहा है, हीट दे रहा है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो हर चीज़ कुछ ना कुछ दे रही है। फल हमको, अब पेड़ हमको फल दे रहा है, गंगा गंगा नदी हमें जल दे रही है, हर नदी हमें जल दे रही है। तो हर चीज़ से हम कुछ प्राप्त कर रहे हैं।
करेक्ट।
तो हम प्राप्त कर रहे हैं तो हमारे लिए वो देव हो गई। It's giving and we are showing our gratitude in turn.
हाँ हाँ जी। हाँ जी।
तो हम उनकी पूजा कर रहे हैं। अगर कोई आपको कुछ दे रहा है तो यू आर प्रेजिंग इट. तो ये तो बड़ा बेसिक एक चीज़ है, इसमें कोई बहुत कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है समझने की। तो जो वेस्टर्नर्स कहते हैं कि ये अजीब सिस्टम है कि पेड़ पौधे जानवरों की आप पूजा कर रहे हैं, उनको ये अगर कोई समझाए कि हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि वो देवता हैं, पर इसलिए कि they are giving me something, and anyone who gives me something Just as you say thanks, this is our way of thanking.
My return. हाँ, ये कितना
And for us we show our gratitude by calling them Dev.
ये कितना सुंदर, अ, बहुत कितना सुंदर कॉन्सेप्ट है कि, और ये हमें वो भी समझ के रखता है कि हम प्रकृति के सामने कुछ भी नहीं है।
बहुत ही बढ़िया कॉन्सेप्ट है हर चीज। हाँ हाँ हाँ, अरे देखिए बहुत
सांख्य दर्शन इस चीज़ को बोलता है। सांख-, सांख्य दर्शन भी यही तो कह रहा है कि, अ, पुरुष और पुरुषा, और पुरुषा प्रकृति और पुरुष के बारे में, और प्र-, प्रकृति, पुरुष प्रकृति के बिना कुछ भी नहीं है।
प्रकृति और पुरुष का जो वो है, बिल्कुल जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। तो बहुत ही सुंदर कॉन्सेप्ट है ये कि आप हर चीज़ जो आपको कुछ दे रही है और नेचर से तो आपको मिल ही रहा है कुछ ना कुछ, <laughs> otherwise you can't exist.
हाँ जी, हाँ जी, हाँ,
For a human to exist he has to rely on nature.
Nature,
तो नदी है या झरना है या बादल है या वायु है, ये सब देव बन गए क्योंकि सब दे रहे हैं आपको कुछ ना कुछ। And because they are giving, so you have to live in harmony with them. देखिए बहुत बड़ी चीज़ मैं कह रहा हूँ, to live in complete harmony with your surrounding
हाँ जी,
is what we are talking about today. जितने भी यूएन के रेजोल्यूशन पास हो रहे हैं वो क्या हो रहे हैं कि we are disturbing that balance.
हाँ जी,
तो rains are not coming in time, the weather is changing. Why? We are extracting too much out of the nature and we are disturbing its natural balance.
हाँ जी,
यही तो हो रहा है ना।
हाँ जी,
पर मैं देखिए उन लोगों में से नहीं हूँ जो ये सोचते हैं कि उन ऋषियों को सब मालूम था।
अच्छा,
मैं ऐसा नहीं मानता कि उनको सब मालूम था, पर वो बहुत ज्ञानी थे, मैं ये जान, जानता हूँ, और हम लोगों से ज़्यादा सेंसिटिव थे। वो जानते थे हम नेचर से ही ले रहे हैं और हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी है,
हम्म, मतलब
और जो हमें दे रहा है उसकी इतनी रिस्पेक्ट करनी है, वो एनिमेट हो या इनएनिमेट, जीव हो या जड़, कि उसको देव मान रहे हैं, उसकी पूजा कर रहे हैं, पेड़ की पूजा कर रहे हैं। सोचिए आज ये कहा जा रहा है पेड़ मत काटो, Amazon forest are getting destroyed, don't do this.
पहाड़ों, हम्म, पहाड़ों की पूजा कर रहे हैं। अभी हिमाचल में जो अभी इतने ज़्यादा फ्लड्स आए वो भी ये दर्शाता है।
पहाड़ों की पूजा कर रहे हैं कि नदियों का जल प्रिजर्व करो।
हाँ, नदियों की, हमारे, हमारे लिए तो गंगा भी माता है।
अरे अरे सब रिवर्स भाई,
हाँ जी,
सब रिवर्स पूजा के योग्य हैं, सब रिवर्स की पूजा की जाती है,
करेक्ट, हाँ जी,
समुद्र की पूजा की जाती है, वरुण देव, <laughs> इंद्रदेव।
इंद्रदेव, मैं इंद्रदेव के ऊपर आऊँगा। हाँ, बट हाँ,
हाँ, तो देखिए जो ये देव का कॉन्सेप्ट है, एक बहुत मैंने सुंदर आ, आ, ये डॉक्टर शर्मा, आ, मुझे उनका पूरा नाम नहीं आता ना, डॉक्टर शर्मा ने ऋग्वेद का, केवल ऋग्वेद संहिता का ट्रांसलेशन किया है। उसमें उन्होंने बहुत सुंदर ही व्याख्या की है।
हाँ जी,
मैं उनसे मिलना भी चाह रहा था, अभी तक मिल नहीं पाया हूँ, पर ज़रूर मिलूंगा।
हाँ जी,
उन्हीं उन्होंने इतना सुंदर ये देव का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन किया है कि जो आपको दे वो देव है,
हम्म, हम्म,
और अगर इस लाइट में देखी तो suddenly everything falls in place कि पेड़ की क्यों पूजा की जा रही है, पत्थर की क्यों की जा रही है, नदी की, हर चीज़ की क्यों हम लोग पूजा कर रहे हैं।
हाँ जी।
Because we are just one small part of this cosmos.
काफ़ी ज़्यादा टेंजेंट्स खोल दिए हैं आपने, मतलब अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ों के ऊपर डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन मैं सबसे पहले ये शुरुआत करना चाहूँगा हिंदू धर्म सनातन धर्म के बारे में जाने से पहले कि आप मुझे पहले ये बताओ, जब हम Vedas की बात करते हैं और, और आपने जैसे मेरे से पूछा कि आपने वेद पढ़े हैं, मैंने बोला कि नहीं पढ़े हैं, मैं सामने साफ साफ बोलता हूँ। मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा लोग जो सनातन धर्म को समझने की कोशिश कर रहे हैं, उन्होंने भगवत गीता पढ़ी होगी, भागवत पुराण पढ़ी होगी, उन्होंने महाभारत, कुछ लोगों ने महाभारत और कुछ लोगों ने वाल्मीकि रामायण भी पढ़ी होगी, लेकिन वेद जो लिखे, जो मतलब जो हाँ <laughs> the fountain head of religion, हमारे सनातन धर्म का फाउंटेन हेड, लाइक सबसे ऊपर आने वाली श्रेणी, सबसे श्रेणी में सबसे ऊपर आने वाले जो ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों में हमें हमें आज तक ये क्लैरिटी नहीं है।
धर्मस्य मूलम, <laughs> the fountain head of religion. हाँ,
और मैं सबको बोलना भी चाहता हूँ कि उनका सो उनकी ओरिजिनल वो कहाँ है, मतलब हम हम उनके ओरिजिनल जो है, ओरिजिनल मतलब कि प्रॉपर प्रॉपर ट्रांसलेशन हम Vedas की कहाँ पढ़ सकते हैं, या फिर पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते हैं, आप बताओ।
देखिए, आपने बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है, तो उसका जवाब देने से पहले मैं एक चीज़ क्लैरिफाई करना चाहूँगा।
हाँ जी।
वो ये कि आपने वर्ड यूज़ किया कि ट्रांसलेशन कहाँ मिल सकता है, तो विच प्रीसपोजेस कि जो वेद जिस रूप में है उसमें कोई नहीं पढ़ पाएगा या बहुत कम लोग पढ़ पाएंगे, मिनिस्क्यूल, क्योंकि जब संस्कृत में ही नहीं है, वो प्री पाणिनि संस्कृत में है,
हाँ जी। क्योंकि संस्कृत में है जी। अच्छा। हाँ, पाणिनि जी ने संस्कृत टाइम पे नहीं बनाई थी, ग्रामर नहीं बना था उसका।
तब तक, हाँ, तब तक वो संस्कृत कोडिफाई नहीं था। अच्छा, जो वेद आए थे तो वो ओरल रूप में आए थे, वो लिखित तो थे नहीं।
हाँ। हाँ जी।
तो लिखित नहीं होने की वजह से क्या हुआ कि संस्कृत भाषा में किस शब्द पर जोर देना है और किस शब्द को धीरे से बोलना है,
हाँ जी।
इससे भी उसका अर्थ बदल जाता है। इसको कहते हैं उदात्त, अनुदात और स्वरित्र।
अच्छा। ओके।
तो Because it is oral, तो और ये लिखा नहीं गया more than for a thousand years as we know it today, कि जब वेद मिले हम लोगों को, कैसे मिले वो मैं आ रहा हूँ, तो ये लिखित रूप में नहीं थे, ये खाली ओरल ट्रांसमिशन होता था।
हाँ जी। हाँ जी। हम्म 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 हाँ जी। अच्छा, मतलब ऋषि गुरु से शिष्य के पास जा रहे हैं और ऐसे ऐसे जा रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, इसका लिखना हजार वर्षों तक, और उसकी एक साइंस डेवलप की गई कि कैसे इसको एक से दूसरी जनरेशन, एक से दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफ़र किया जाए in a faultless manner.
हजार मतलब हजार वर्षों तक ऐसे चला है। अच्छा। हाँ जी।
Please, I am repeating, faultless manner,
बिना किसी गलती के।
with zero fault.
अच्छा।
उन लोगों ने ये साइंस डेवलप कर ली। वो साइंस बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पढ़ने लायक है। तो बहरहाल अब वो आपको ओरली ट्रांसफ़र करना है एक से दूसरी जनरेशन, एक से दूसरे आदमी को, लिखित है नहीं।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
अब ओरल चीज़ है, उसमें शब्दों का अर्थ, उनके ऊपर किस पर जोर दे रहे हैं, किसको हल्के से बोल रहे हैं, किसको दीर्घ बना के बोल रहे हैं, उससे उसका अर्थ बदल जा रहा है।
तो और उसको प्रिजर्व करके रखना।
उसको faithfully with full fidelity preserve करके रखना for thousands of years is not easy to say the least.
हाँ जी। हाँ जी।
As a matter of fact it's very difficult.
हाँ जी।
तो देखिए, वर्ल्ड के some of the greatest western Indologist से कि इतना परफेक्ट सिस्टम था ये ट्रांसमिशन का कि रिटर्न से ज़्यादा बेटर था ये।
ओरल में। हम्म।
आप समझिए मैं क्या कह रहा हूँ। तो वो कैसे संभव हुआ? वो इस तरह संभव हुआ कि एक ही चीज़ को कई बार अलग अलग ढंग से वो लोग याद करते थे, जिसको भिन्न भिन्न पाठ कहे जाते हैं, ध्वज पाठ, शिखा पाठ, घन पाठ, etcetera, but that is not our topic of discussion.
हम्म। हम्म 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 हम्म। ठीक है।
तो जब ये आए उस रूप में,
हाँ जी।
ओरल रूप में, तो ओरल रूप में इसका ट्रांसमिशन होता था।
हाँ जी।
और ऋषियों को कहाँ से आए? जब वो ध्यान कर रहे थे तो उनके मानस में आए।
हाँ,
आप समझिए,
मानस में आए।
when they were meditating they received this wisdom directly. So it's not as if Akashvani हुई, through meditation they realized.
मतलब ये हम ये कह सकते हैं किसी ऋषि के सोच की उपज है वेद,
सोच की उपज नहीं है ये, अपौरुषेय है। अगर हाँ, ये किसी पुरुष की नहीं है, और ऋषि तो पुरुष थे, तो उनकी सोच की उपज नहीं है।
अपौरुषेय है, किसी पुरुष से नहीं आए हैं ये। करेक्ट।
दे दे वर रेसिपिएंट, उन तक उन तक ये ज्ञान पहुंचा।
ओके।
अब देखिए, मैं इसको समझाने की कोशिश करूंगा।
हाँ जी।
Not very properly but to the best of my ability.
ऊपर ऊपर से। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
देखिए, उस तरह की चीज़ है कि आप कई दफ़ा कुछ पढ़ रहे होते हैं और आपको समझ में नहीं आता, फिर आपने वो किताब बंद कर दी और बैठे हुए हैं, सडनली आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
ऐसा बहुत होता है। अब जैसे गौतम बुद्ध इतने वर्षों तक तपस्या कर रहे थे और क्षीण हो गए और खाना पीना बंद हो गया, उनकी हड्डी दिखने लगी, ये सब हो गया।
हाँ जी, हाँ जी,
पर जब उनको ज्ञान हुआ तो वो प्रोग्रेसिव ज्ञान नहीं हुआ था। In a flash suddenly he realized, oh this is it.
nirvana. हाँ जी,
जब हम लोग बात करते हैं अपने ग्लोरियस पास्ट की, वो देखना चाहिए कि बिफोर क्राइस्ट
हाँ जी,
ज्योमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री का कितना ज्ञान था, उसके बिना बन नहीं सकती थी।
इवन स्क्वायर से सर्कल बना ले, सर्कल से स्क्वायर बना ले।
अरे बिल्कुल बिल्कुल, अरे बड़ा कॉम्प्लेक्स।
हम्म,
मेरा तो हायर अप्लाइड मैथ्स था भाई एमटेक में, तो मैं तो जब वो पढ़ने लग गया मैं अवाक हो गया।
हाँ जी,
और हम लोग ढाई हजार साल पहले की बात कर रहे हैं,
हम्म,
और किस स्टेज पर वो वेदी बनानी है साठ फीट लंबी। जो घर में हम लोग पूजा के लिए वेदी बनाते हैं दो फीट बाई दो फीट, वो नहीं, साठ फीट बाई फिफ्टी फीट,
साठ फीट लंबी, साठ फीट काफी बड़ा हो गया।
काफी बहुत बड़ा हो गया ना।
हाँ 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 हाँ।
उसका क्या एंगल होना चाहिए, दो भुजाएं किस एंगल पर होनी चाहिए, और उनमें कम से कम पचास पोजीशंस हर चीज के रखने की, एग्जैक्ट कितने डिस्टेंस पर ड्यू ईस्ट से किस एंगल पर, ये सब दिया हुआ है।
एंकल लोके वो भी।
एग्जैक्ट एंगल,
अच्छा,
उसका आर्क कैसे डिस्क्राइब करना है। Pythagoras theorem has come from there, Baudhayana में है ना ये, मेरे पास पड़ी हुई है।
Baudhyana Sutra बोलते हैं ना उसको। हाँ जी, रज्जु गणित, रज्जु गणित बोल अ, हाँ जी, हाँ जी,
अरे कभी आप आइएगा अगर तो आपको दिखाऊंगा वो तो। It is written by an IIT professor, मेरे पास ट्रांसलेशन है, वो पढ़ के आप अवाक हो जाएंगे भाई।
हाँ जी।
तो उतना अगर कॉम्प्लेक्सिटी थी तो कैसे आप बनाएंगे वेदी, यज्ञ कैसे करेंगे? तो उसके लिए एक पूरा नया डिसिप्लिन बना जिसको कहते हैं ब्राह्मण।
ब्राह्मण वर्ग कह दिया गया।
नहीं नहीं, ब्राह्मण वर्ग नहीं है, लिटरेचर। जैसे पहला संहिता कहलाता है और जो उसको फॉलो करते हैं वो ब्राह्मण कहलाए।
अच्छा, लिटरेचर को ब्राह्मण कहा गया। अच्छा, तो उसमें मतलब जातिवाद नहीं है, ये एक लिटरेचर है जो, अच्छा, जहाँ पे ये सब कुछ लिखा हुआ है।
<laughs> ना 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 ना, हाँ उसी से ब्राह्मण बना। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। उस टाइम में तो जाति का नाम ही नहीं था, ऋग्वेद के टाइम में जाति थोड़ी थी भाई।
अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
हाँ वो तो बहुत बाद में आई। टेंथ मंडल जब लिखा गया ऋग्वेद का, विच इज बेबी <laughs> मंडल, लास्ट में जो लिखा गया है, उस टाइम तक तो नहीं था चर्चा ना जाति की।
हाँ जी, हाँ जी, अच्छा,
तो देखिए कितनी ये कॉम्प्लेक्स चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। तो आपको यज्ञ कराना है तो उसके लिए वेदी बनाइए। अब अगर आपको मान लीजिए अश्वमेध यज्ञ के लिए वेदी बनानी है, एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, you know how much time it took?
हाँ जी, कितना?
One year to make vedi.
वेदी मतलब सिर्फ जिसमें हमने ओ एक साल।
हाँ हाँ, प्रिपरेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए। क्यों? क्योंकि उसमें दस हजार नहीं, उसमें अट्ठारह हजार ईंटें बनानी पड़ती थी हाथ से, और वो अट्ठारह हजार ईंटों का डायमेंशन अलग,
हाँ।
और उनको किस एंगल पर रखना है, किस ईंट को पहले रखना है, क्या मंत्र पढ़ते हुए, और उसकी मिट्टी कहाँ से लानी है, और उस मिट्टी में किस अनुपात में दूसरी चीज़ें मिक्स कर। पांच लेयर में वेदी बनती थी,
पांच लेयर मतलब उप एक के ऊपर एक के ऊपर एक।
वो ईंटें रखी जाती थी, उसके ऊपर फिर यज्ञ होता।
हाँ जी हाँ जी। नहीं मेरे को मैं सुन के हाँ।
तो आप, आई मीन इट्स इनक्रेडिबल. तो आप सोचिए कि वो करने के लिए तो बहुत ज्ञान की ज़रूरत थी ना।
हाँ।
तो जो क्लास वो करवाता था ब्राह्मण, हैंड डायरेक्टरी, द लिटरेचर, वो ब्राह्मण कहलाए।
हाँ जी। हाँ जी। अच्छा।
और वो ब्राह्मण, उनकी हैंडबुक होती थी ये सेकंड पार्ट ऑफ वेद।
वेद।
तो पहली हुई संहिता, दूसरी हुई ब्राह्मण।
ये ऋग्वेद का है एक आपने अभी आपने सिर्फ अच्छा।
अभी अभी ये सेकंड पार्ट हुआ, अभी दो और बाकी हैं।
अच्छा।
The third part was called Aranyak.
Okay.
अरण्य से बना। अरण्य मतलब होता है जंगल, फॉरेस्ट.
ठीक है ठीक है।
So what is Aranyaks? Aranyaks were commentary on Samhita. कि संहिता में तो स्तुति है सिंपल सी, कि हे इंद्र भगवान, आप वज्र लेके आए और मेरे जो दुश्मन हैं उनका उनका आप नाश करें, या मेरे धान की खेती अच्छी करें, या जो भी आप कह रहे हैं।
हाँ जी। फील्ड्स हैं, अच्छा दुश्मन को मार गिराए, अनुसंधान करें। हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो अब ये अगर आपको उनको बुलाना है तो आप उनको खुश करने के लिए यज्ञ कर रहे हैं।
हाँ जी।
तो एक तो ये मतलब हो गया जो मंत्र आप पढ़ रहे हैं उसका एक डीपर मीनिंग होता था,
हाँ जी। अच्छा।
नॉट द फेस मीनिंग. जैसा आप जानते हैं कि इंडिया में जितनी पोइट्री होती है उसके हमेशा दो अर्थ होते हैं, एक शब्दार्थ, एक भावार्थ या गूढ़ार्थ।
अच्छा।
एक what is obvious and one is the hidden deeper meaning.
Okay okay.
तो the deeper hidden meaning, the metaphysical meaning was explained in Aranyak.
हाँ।
It was for selected few who belong to that category of intellect who could,
तो उसको समझ पाए।
उसको अच्छे से समझ पाए कि वो कहना क्या चाहते
अब देखिए रामायण भी जब आप पढ़ते हैं तो एक तो सीधी आप रामायण की कथा पढ़ लीजिए, रामचंद्र थे, उनकी पत्नी सीता माता थी, उनको रावण हर के ले गया, उन्होंने जाकर के हनुमान जी और वानर सेना से उनका रावण को हराया, वध कर दिया, लंका जला दी, सीता जी को वापस ले आए।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
पर जो एक्सपर्ट्स हैं वो इसका गूढ़ार्थ बताते हैं कि ये असत्य मतलब रावण पर सत्य मतलब राम की विजय है,
राम जी की विजय है। हाँ जी।
ये इसका गूढ़ार्थ है ना।
करेक्ट।
तो उसी तरह उन मंत्रों का क्या गूढ़ार्थ है, this was explained in Aryan literature.
हम्म।
तो तीसरा पार्ट क्या हो गया? संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक।
आरण्यक। अब चौथा।
अब चौथा पार्ट आया which is called Upanishad, with which all of us are familiar. Upanishad was purely metaphysical interpretation.
Of Vedas.
It completely moved away from the original कि इंद्र हैं या कुछ हैं। उन्होंने कहा ये सब कुछ नहीं है, ये तो ब्रह्म का रिप्रेजेंटेशन है।
ब्रह्मदेव नहीं।
ब्रह्म, ब्रह्म दैट वो जो शेपलेस एट्रीब्यूटलेस ब्रह्म है जिसमें आत्मा लीन हो जाती है, आत्मा और परमात्मा जिसको कहते हैं।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो उपनिषद तो वही है ना कि, तो चौथा पार्ट है उपनिषद।
हाँ जी। उपनिषद।
तो हर वेद के अपने ब्राह्मण हैं डिफरेंट,
हाँ जी, हाँ जी।
हर वेद के अपने आरण्यक हैं और हर वेद के अपने उपनिषद हैं।
आरण्यक है, उपनिषद है।
और इन चारों को कंबाइंड करके हम कहते हैं चार वेद हैं।
हाँ जी। अच्छा।
हर वेद के चार पार्ट.
अच्छा।
So this is what it is. <laughs>
ये तो हो गया ओवरव्यू कि वेदों में वेद किस प्रकार के स्ट्रक्चर है उनका।
तो अभी चार हो गए।
हाँ जी।
पहला आ गया ऋग्वेद जो मंत्रों का वेद है।
हाँ जी। हाँ जी।
फिर आया सामवेद।
हाँ जी।
अब सामवेद वो वेद था कि उन मंत्रों को कैसे उच्चारित करेंगे सस्वर गा के, क्योंकि आप किसी को बुलाते हैं
हाँ जी।
तो स्तुति तो स्वर में होनी चाहिए ना।
<laughs>
उसके लिए सामवेद की रचना की गई।
अच्छा।
तो सामवेद में जितने भी मंत्र हैं, नियरली 80%, 85% वो ऋग्वेद के ही मंत्र हैं।
हम्म।
पर अगर आपको उनको में गाना है तो उनमें थोड़ा आपको वर्ड्स इधर उधर ऐड करने पड़ेंगे, तब तो राग में आएंगे ना।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो रागों की उत्पत्ति सामवेद से हुई।
अच्छा।
तो पहले तीन स्वर बने, फिर पांच और फिर सात स्वर बने, सारे गामा पादा नीसा।
तो ये सामवेद से आए हैं स्वर।
ये सब सामवेद से उत्पत्ति है,
स्वर हमारे जो सात स्वर हैं वो सामवेद से आए हैं, और वो इसलिए आए क्योंकि जो ऋग्वेद में जितनी स्तुतियाँ या फिर मंत्र लिखे गए थे उनको एक काव्यात्मक फॉर्म में कहने की कोशिश की गई है कि, कि
ये सब साम मंत्र हैं, उनको कैसे गा के आप पढ़ेंगे। हाँ, नहीं नहीं, कहने की कोशिश नहीं, किस रूप में आपको उनको गाना है, किस राग में,
उस अच्छा,
ये सब प्रिस्क्राइब्ड है।
ठीक है, ठीक है, हाँ जी, हाँ जी।
ठीक है, ये हो गया सामवेद। अब आया यजुर्वेद।
यजुर्वेद।
यजुर्वेद है कि किस प्रकार से आपको यज्ञ करना है।
अच्छा,
वो तो मंत्र है, पर करना तो यज्ञ है ना। यज्ञ कैसे करेंगे?
हाँ,
Directory of that is Yajurveda.
Yajurveda,
तो अगर आपको कोई भी यज्ञ करना है, और 400 डिफरेंट यज्ञ होते हैं, उन यज्ञ का डिटेल अकाउंट दिया हुआ है इसमें, और कौन सा मंत्र किस यज्ञ में किस जगह यूज करना है ये भी दिया हुआ है।
हाँ जी, अच्छा, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
ये हो गया तीसरा। तो अब बड़ी क्रिटिकल जगह पे हम लोग पहुंच गए। तो ये तो हुए तीन वेद।
हाँ जी,
अब एक ध्यान देने की बात यह है कि गौतम बुद्ध के टाइम तक केवल तीन वेद की ही चर्चा है, चार वेद का नाम नहीं लिया जाता है।
ठीक है,
तो शुरू में लगता है कि केवल तीन ही वेद थे,
अच्छा,
चौथा वेद बाद में आया,
ये अथर्ववेद, यही है ना, तीन वेदों, तीन वेद और चौथे वेद में टाइम का अगर देखें तो काफ़ी डिफरेंस है।
अथर्ववेद। टाइम का, और अगर आप पढ़ें तो आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि जो उसमें सोसाइटी किस प्रकार थी वो देखें तब भी समझ में आ जाता है कि डिफरेंट सोसाइटी की बात हो रही है, सोसाइटी हैड इवॉल्व।
अच्छा, अच्छा,
तो अब जैसे अथर्ववेद में,
ऋषि, सॉरी कट कर रहा हूँ, वैसे क्वेश्चन ऐड कर रहा हूँ कि ऋषि पाणिनि जी की संस्कृत जो है, जो उन्होंने ग्रामर लिखा है, वो वेदों के बाद ही आया है?
हाँ। हाँ हाँ, वो तो मच लेटर।
वो काफ़ी अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कंटिन्यू।
देखिए पाणिनि तो आए हैं करीब later half of BC millennium. तो ये समझ लीजिए कि क्रिश्चियन एरा के स्टार्ट होने से तीन सौ चार सौ साल पहले।
अच्छा, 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 ठीक है, ठीक है,
पाणिनि तो उस समय के हैं, पर वेद तो उसके बहुत पहले के हैं ना।
करेक्ट,
तो आ, वेद तो सब उसी भाषा में है, पर फिर भी भाषा तब भी बदलती रही। संस्कृत भाषा भी स्थिर तो कोई भाषा स्थिर नहीं रहती, तो उसमें परिवर्तन आए, सोशल सर्कमस्टेंसेस में परिवर्तन आए, जोग्राफिकल डिस्क्रिप्शंस में परिवर्तन आए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
उस सब से पता चलता है कि अथर्ववेद बहुत बाद में ऐड किया गया।
माइक थोड़ा सा पास कर लीजिए, तो आप इसको पीछे को खींच लो ना, माइक को, आराम से बैठो, माइक को थोड़ा सा पीछे ले लो।
उससे हाँ हाँ तो उससे पता चलता है कि बहुत बाद में
हाँ जी,
अथर्ववेद आया है।
ठीक है।
इससे भी पता चलता है कि मनुस्मृति में, जो कि और भी बात की है,
हाँ जी।
पाणिनि के भी बात की है, उसमें भी कई जगह त्रयी विद्या का नाम आता है,
हाँ जी। त्रिविद्या, तीन वेद।
मतलब तीन, समझ गए ना आप, उसमें चार वेदों का कई जगह जिक्र नहीं है, त्रयी विद्या।
अच्छा। अच्छा।
और बुद्धिस्ट लिटरेचर में तो ज़्यादातर तीन ही वेद का जिक्र है। तो ऐसा लगता है कि पहले तीन ही वेद मान्य थे, फिर जब वैदिक आर्यंस का इंटीग्रेशन हुआ लोकल पॉपुलेशन से ज़्यादा, तो वो जब समाहित हुए उसी समाज में, तो कई उनकी भी धारणाएं, रीति रिवाज सब इसी में मिल गए।
मान्य थे। हाँ जी। हाँ जी।
तो जब मिले तो गिव एंड टेक हुआ। उन्होंने वैदिक धर्म की कई चीज़ें अपनाई और हम लोगों ने उनकी जादू टोने की कई चीज़ें।
जादू टोना।
हाँ, तो अथर्ववेद में जादू टोना बहुत है।
जादू टोना मतलब प्रॉपर किसी को वश में करने वाला।
हाँ हाँ हाँ, तावीज बांधिए, पड़ोसी की गाय कैसे चुराई जाए।
अच्छा। अंगूठी पहनी है, ये ये पत्थर पहनी, अंगूठी नहीं।
नहीं नहीं, अंगूठी पहनिए तो बहुत, देखिए जादू टोना दो प्रकार का होता है।
अच्छा।
एक तो होता है कि देखिए जादू क्या होता है, जादू या टो, टोना क्या होता है। जादू टोना ये होता है कि अगर मैं कोई चीज़ मैंने मैंने साल भर पढ़ाई नहीं करी है
हाँ जी।
और मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं फर्स्ट पोजीशन आ जाए मेरी, तो मैं क्या करूँगा, तो मैं किसी एक्स्ट्रा एजेंसी की हेल्प लूँगा ना।
हाँ जी। हेल्प करूँगा। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो एक्स्ट्रा एजेंसी या तो हो सकती कि मैं मंदिर में जाऊं और भगवान से कहूं कि सवा पाँच रुपए का प्रसाद चढ़ाऊंगा, मुझे फर्स्ट पोजीशन दिलवा दो। मैं तो बहुत करता था <laughs> साल भर पढ़ाई नहीं करी, उस टाइम में जाएगा तो भगवान सुन भी लेते थे कभी कभार। <laughs> तो एक तो ये हुआ। तो ये क्या हुआ, you are using external agency to achieve your goal.
हाँ जी। हाँ जी।
अब राजा को मालूम है कि मेरे विपक्ष के जो राजा हैं जिनमें मैं अटैक कर रहा हूं उनकी बड़ी सेना है
अच्छा।
और मैं उनको हराना चाह रहा हूं, मुझे डर है कि मैं हार जाऊंगा।
हाँ जी। हाँ जी।
तो आप इंद्र भगवान के लिए यज्ञ कर देते थे कि इंद्र भगवान आके मेरी सहायता कर दो। यही हुआ ना।
और इस चीज़ का रेफरेंस है कि वो आते थे?
नहीं नहीं, आते थे तो कहीं नहीं रेफरेंस है, पर वो लोग मानते थे कि आएंगे।
अच्छा, अच्छा।
जैसे हम लोग, जैसे मैं मानता था कि हनुमान जी आके मेरा पेपर लिख देंगे <laughs> और वो हो जाएगा, तो हनुमान जी तो I am sure नहीं आए।
आएंगे। <laughs> हाँ जी।
पर आ, तो ये जादू टोना और एक्सटर्नल एजेंसी की हेल्प लेना वही है। तो अब जादू टोना उसका ज़्यादा ग्रोस रूप है कि आपको ये है कि अरे भाई आ,
अच्छा।
हमारी गाय के हर बार बछड़ा हो रहा है, बछिया नहीं हो रही, बछड़े का मुझे यूज़ नहीं है, तो हे भगवान वो बछिया हो तो कंट्रोल तो नहीं है ना, तो आपने जादू कर दिया, बुलाया, वो ओझा आया, उसने जादू टोना किया, आग फूकी, ऐसे ऐसे किया कि हाँ अब हो जाएगी बछिया हो, बछिया हो, या काली तावीज़ बांध दी, या भाई आपके यहाँ लड़की हो रही है, आपको लड़का चाहिए, तो आके उसने पूजा वूजा करके, तो यही जादू टोना होता है ना।
हाँ जी। अच्छा। हम्म। हो जाएगा, हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। इस सब का एफएस अथर्ववेद में है। और
तो हाँ, तो देखिए एक तो ये हुआ, मैं आपको भेद बतला रहा था, तो, तो ये तो हुआ this is called ordinary magic या वाइट मैजिक।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। अच्छा।
इसमें आप किसी का अनिष्ट नहीं चाह रहे हैं, आप अपना फ़ायदा चाह रहे हैं दैविक शक्तियों या एक्सटर्नल फोर्सेस की हेल्प से, करेक्ट ना।
अच्छा। हाँ जी, हाँ जी।
एक हुआ कि आप किसी का बुरा चाह रहे हैं,
Black magic.
उसको Black Magic कहते हैं। तो वो ये है कि अरे वो आ, हमारे आ, जो पड़ोसी की बेटी है वो मुझे घास नहीं डालती है, वो मेरी तरफ आकर्षित हो जाए, तो चलो ये कर दो तो वो हो जाए, या उसका हस्बैंड नपुंसक हो जाए।
हाँ जी। हाँ जी।
ये मैं आपको एग्जाम, हाँ हाँ नो जो है उसमें मैं वो एग्जाम्पल दे रहा, नपुंसक वाली चीज़ है।
एग्जाम्पल दे रहा हूँ बट हाँ ठीक है। अच्छा ये अ, अच्छा।
तो अब कहने का तात्पर्य है कि जो दूसरे का अनिष्ट या बुरा चाहने वाली चीज़ है,
हाँ जी,
वैसे भी जादू अथर्ववेद में। तो देखिए उस टाइम में जो ट्राइबल्स थे इंडिया में, भाई आर्यावर्त तो बहुत बड़ा एरिया था,
हाँ जी।
तो आर्यावर्त में केवल रिफाइंड लोग ही तो नहीं थे जो एग्रीकल्चर बेस्ड थे।
आर्य आर्यव्रत आर्यव्रत अ, आप डिफाइन कर सकते हो जोग्राफिकली कहाँ पे क्या?
देखिए it reached right up to end of present day Bihar and Bengal,
अच्छा, इस साइड चला गया बिहार बंगाल,
और यहाँ पर अप टू अफगानिस्तान,
यहाँ तक गया।
और विंध्या के टुवर्ड्स नॉर्थ।
अच्छा, मतलब ऊपर से हिंद हिंद महासागर।
हाँ, तो यूपी, हरियाणा, पंजाब, इंडियन पंजाब, पाकिस्तानी पंजाब, ये सब तो आर्यावर्त में था ना।
हाँ जी। और नीचे कहाँ तक जाएगा?
नहीं, बस यहाँ विंध्या के नीचे नीचे हो।
यहाँ तक, मतलब इंडिया के नीचे।
हाँ, तो अब इस एरिया में सेटल्ड थे आर्यंस, पर यहाँ तो दूसरी प्रजातियाँ भी सेटल्ड थी ना।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ जी। अच्छा।
तो जो वो प्रजातियाँ सेटल्ड थी उनकी अपनी प्रैक्टिसेस थी, अपना कल्चर था, वो धीरे धीरे इंटीग्रेट हुई।
हाँ जी।
जब इंटीग्रेट हुई तो उनका धर्म भी हमारे
हमारे साथ मिला जुला क्योंकि
इसमें आया और इनकी प्रैक्टिस उन्होंने अडॉप्ट करी, वो भी आर्यन बन गए।
हाँ जी।
तो ये जादू टोना ऐसा विश्वास किया जाता है कि जो Black Magic टाइप है ये वहाँ से आया,
अच्छा।
और वो अथर्ववेद में काफ़ी है।
अच्छा, अच्छा, ठीक है।
पर अथर्ववेद में देखिए और भी चीज़ें बहुत हैं, उसमें फिलोसफिकल थिंकिंग पर भी बहुत है।
ऐसा नहीं कि केवल यही हो। So it is a mixed bag, उसमें कई चीज़ें हैं।
तो आज की डेट में अगर हम बात करते हैं Black Magic, कहीं ना कहीं इसके बारे में चर्चाएं तो आज, आज भी होती हैं
नहीं, खाली इंडिया में नहीं, खाली Sanatan Dharma में नहीं, कोई ऐसा धर्म नहीं है जिसमें ये सब ना हो।
पूरे दुनिया में Black Magic. अच्छा, और होता है मतलब आज की डेट में आपको लगता है तांत्रिक विद्या जो होती है वो एग्जिस्ट करती है?
हाँ हाँ हाँ, अरे प्रैक्टिस तो की जा रही है ना, बिल्कुल, क्यों नहीं की जा रही? आप अखबार में नहीं पढ़ते हैं, अभी कुछ दिनों पहले किसी ने अपने बच्चों की बलि दे दी थी,
और फर्क हाँ हाँ, बट नहीं, ये तो है, ये तो है,
आपने पढ़ा होगा ना ये, तो फिर ये क्या है? वो तो Black Magic है ना।
बट इसको हम अंधविश्वास नहीं कहेंगे।
नहीं नहीं, अंधविश्वास तो है ही, ये तो मतलब अनपार्टनेबल चीज़ है भाई।
अंधविश्वास है ये,
अरे
करेक्ट,
अंधविश्वास की तो पराकाष्ठ, ये अंधविश्वास तो बड़ा माइल्ड टर्म कह रहे हैं, ये तो क्रिमिनल चीज़ है।
छोटा वर्ड बोल दिया मैंने। हाँ जी,
इसका तो, इसके लिए तो उनको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। पर मैं केवल ये कह रहा हूँ कि ये चीज़ें खाली इंडिया में नहीं है, ये हर सिविलाइजेशन में एग्जिस्ट करती हैं, हर Religion में एग्जिस्ट करती हैं।
ठीक है, ऑल ओवर हर विश्व में, ठीक है,
देखिए, मैंने जब ये दूसरी बुक लिख रहा था तो काफ़ी इस पर अध्ययन किया, तो क्रिश्चियन सोसाइटी में तो बहुत बात तक ये हो रहा था।
हाँ जी, अच्छा,
हाँ हाँ, और अभी भी वहाँ पर ये सब मानने वाले लोग हैं, और वही इस्लाम में है, वही सब Religion में है वो। देखिए, अब क्वेश्चन खाली है कि कितना है, आटे में नमक के बराबर,
या नमक में आटे के बराबर,
तो केवल वो है। तो आ, उस समय देखिए, हर चीज़ को हमको टाइम के परिप्रेक्ष्य में देखना चाहिए।
अच्छा,
हम लोग बात कर रहे हैं आज से 2000 साल से पहले की।
जी,
हम लोग उस टाइम की बात कर रहे हैं जब रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में ज़्यादातर लोग ये नहीं जानते थे कि कपड़ा क्या होता है,
हम्म, हाँ जी,
कुक्ड फूड क्या होता है। हम लोग किस चीज़ की बात कर रहे हैं? एक ऐसे ग्रंथ की जिसमें फिलोसॉफिकल चीज़ भी है और काला जादू भी है। तो इसको आप अगर इस रूप में देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि we are talking about a highly highly evolved society.
हाँ जी,
देखिए, उस टाइम में तो क्रिश्चियनिटी, मैं तो बीसी की बात कर रहा हूं भाई,
बिफोर क्राइस्ट, मतलब बिफोर, अगर हम वो मानते हैं कि अगर जीसस क्राइस्ट जी के साथ क्रिश्चियनिटी इवॉल्व हुई है तो उससे कई साल पहले।
आप समझ रहे हैं ना? अब आप सोचिए, हाँ,
हम इस चीज़ के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, शताब्दियों पहले, हाँ जी, कई डेकेड्स पहले।
शताब्दियों पहले भाई, कई साल नहीं, शताब्दियों पहले। तो अगर सोसाइटी इतना इवॉल्व थी कि उसमें इस तरह की भी चर्चाएं मेटाफिजिकल की आप पढ़िए तो आप अवाक हो जाएंगे।
Purely metaphysical concepts are discussed in same Atharva Veda.
समझ गया।
तो it only signifies one thing, a कि ये दूसरे लोकल नॉन आर्यंस जब वैदिक समाज में घुले मिले तो उनकी कुछ प्रैक्टिसेस आई।
जी।
दूसरे, जब कोई भी सोसाइटी इवॉल्व करती है तो इस तरह की चीज़ें आती हैं।
होती है, करेक्ट, समझ गया।
गलती तब होती है जब सोसाइटी उसी पर अटक जाए, पर वैसा तो नहीं हुआ, हम जानते हैं, वैसा तो सुनने में ही नहीं आता है, बहुत कम आता है और हम लोग बैठ के उसको क्रिटिसाइज करते हैं।
हम्म, जी। हाँ जी।
तो that is the strength of Sanatan Dharma कि it was able to drop the ill practices and refine itself and change itself, which is not permitted in other religions.
Hmm,
Now that is the beauty of Sanatan. Why I feel proud of it? Because it permits you, it gives you that freedom.
कि अगर कोई चीज़ नहीं आपको लगती है कि उसको वहीं छोड़ दो।
ठीक नहीं तो का, हाँ, का, देश काल या वातावरण के अनुरूप नहीं है, तो इसीलिए तो स्मृतियाँ लिखी गई ना। इतनी स्मृतियाँ क्यों लिखी गई कि with passing time the practices change.
करेक्ट,
तो आपका धर्म उस चेंज प्रैक्टिस में क्या होगा, उसके लिए स्मृति लिखी गई।
इवॉल्व होगा, स्मृति लिखी गई है। और मैं तो ये मानता हूँ बढ़ते काल के साथ साथ चीज़ें बदलती हैं, लोग बदलते हैं, मनुष्य बदलते हैं,
तो धर्म भी आपका बदल रहा है।
बदल रहा है, इवॉल्व मतलब ऐसे नर्चर हो रहा है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही आपने कहा,
ठीक है, मैं थोड़ा सा टेंजेंट बदलने की कोशिश करूँगा। चार वेदों के बारे में डिस्कस किया हमने, हमने बात करी अभी आर्यंस की।
जरूर।
एक बहुत रोचक एक थ्योरी है, आर्यन इन्वेजन थ्योरी।
जी जी
हमें बचपन से, बचपन में क्या मतलब हमारे कॉलेज और स्कूल में भी इसके बारे में पढ़ाया जाता है हिस्ट्री में। तो डायरेक्ट सवाल पूछ रहा हूँ, और ये सवाल मेरे को ऐसा लगता है कि डायरेक्टली पूछना भी चाहिए कि नहीं, बट मैं सीधे पूछना चाहता हूँ कि क्या हम आर्यंस हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। क्या हम आर्यंस हैं?
आर्यंस के रेस के हैं? और आर्यंस कौन थे?
नहीं, हम लोग, हाँ, अब इसका आपने मुझे जवाब देना आसान कर दिया। देखिए, अगर कोई ये कहे कि क्या हम लोग बंदर हैं, तो हम लोग बंदर नहीं हैं,
हाँ जी। <laughs> हाँ जी।
पर हम लोग बंदर से ही इवॉल्व हुए हैं।
अच्छा,
डार्विन थ्योरी तो यही है ना, डार्विन थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन तो यही है।
करेक्ट। हाँ जी।
पर उसके ये मतलब नहीं कि हम आज चिंपैंजी हैं।
हाँ जी।
हम में अभी भी चिंपैंजी का कुछ गुण होंगे ज़रूर, but they are so insignificant that we are treated as a different class altogether.
अच्छा। significant.
We are not called, nobody will call me or you or anyone, मतलब एक्सेप्ट इन ह्यूमर कि अरे ये बंदर क्या कर रहा है, पर उसके अलावा तो नहीं कहा जाता ना।
हाँ जी। हाँ जी। <laughs> हाँ जी।
तो उसी तरह से देखिए, एक तो ये कि ये नहीं क्लियर है कि आर्यन कौन थे,
अच्छा।
एक तो इसी शब्द पर बड़ा विवाद है।
आर्यन आर्यन इन्वेजन थ्योरी कहती है कि वेस्ट।
हाँ, तो अब मैं चूंकि आपने आर्यन इन्वेजन थ्योरी का नाम ले लिया इसलिए मैं इसको स्पेसिफिकली डील कर पाऊंगा।
हाँ जी।
तो देखिए, according to Aryan invasion theory, invasion by definition means somebody which did not belong to that area and who came there by force.
हाँ जी। अच्छा।
Invasion का ही मतलब होता है ना।
अच्छा।
अगर आपके घर आपका गेस्ट आए तो आप उसको इन्वेजन तो नहीं कहेंगे, आप तो कहेंगे कि your guest came and stayed there.
हाँ जी। हाँ जी।
अगर आपके घर में परिवार में एक नया बच्चा पैदा होता है, उसको इन्वेजन नहीं माना जाता,
हाँ जी। हाँ,
वो तो एडिशन है।
हाँ जी।
तो अब जहाँ तक आर्यन इन्वेजन थ्योरी का ताल्लुक है, उसमें ये उसके प्रोपाउंडर्स ये मानते हैं कि आर्यन रेस एक अलग रेस थी,
अच्छा।
who lived out of what we presently call Indian subcontinent. ठीक है, India, Pakistan, Bangladesh and part of Afghanistan, let's say, कि जो इसके बाहर के थे और जो यहाँ आए।
अच्छा। हाँ जी।
ठीक है, तो इसके मतलब वो यहाँ के जो मूल निवासी थे उनसे एकदम अलग थे और वो आए और उन्होंने इन्वेड किया, मतलब आके युद्ध किया, इनको परास्त किया और इनके ऊपर रूलर बन गए।
अच्छा। हाँ जी। हाँ जी।
यही उसका मतलब हुआ ना।
हाँ जी।
तो that theory has been debunked.
मैं वो मतलब खरे से खासा वो निकाल दिया गया।
वो हाँ हाँ वो इसलिए डिबंक्ड है, मैं आपको दो तीन बड़े सीधे सीधे तर्क दे देता हूँ और आप समझ जाएंगे मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ।
हाँ जी।
देखिए, इन्वेजन प्री सपोजेज कि कुछ सीमा है जहाँ तक हम लोग रहते थे और उसके बाहर के लोग आउटसाइडर्स थे।
हाँ जी। माइक थोड़ा सा पास कर लो।
कि एक सीमा है जहाँ तक हम लोग रहते थे और उसके बाहर के लोग आउटसाइडर्स थे।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी।
ये हो गया ना, इसके बिना तो नहीं हो सकता।
हाँ जी। हाँ जी।
अब अगर ये बात हम लोग मान लें तो इट प्रीसपोजेस कि the boundaries of countries were defined,
हम्म हम्म। हाँ जी।
पर country did not exist at that time. There was no country or state concept. There was no definition of nation.
हाँ।
There was no definition of nation state.
हाँ जी।
तो जब डेफिनेशन ऑफ नेशन स्टेट ही नहीं है
हाँ जी।
तो कौन वो लोग थे जो बाहर से आ गए? क्या बाहर था?
और क्या, हाँ।
अगर आपके घर में आंगन नहीं बना हुआ है और आंगन की चार दीवारी नहीं बनी है
हाँ जी।
और उसके सामने एक खुला मैदान है और उसमें कोई सुबह टहलने आता है, आप कहें वो इन्वेडर है, तो इन्वेडर तो तब होगा अगर आपने कोई लाइन भी खींच रखी है अपने घर के बाहर कि हमारा आंगन है, हमने तार बांध दिया है, तार नहीं भी बांधा, हमने झाड़ी बना दी है या नहीं भी बनाई, एक रेखा खींच दी।
हाँ जी। हाँ जी।
पर जब नेशन स्टेट की डेफिनेशन ही नहीं थी, नेशन स्टेट तो बड़ा रीसेंट फिनोमेना है ना भाई,
हाँ जी।
तो इन्वेडर कोई कैसे होगा? एक तो ये एक मूल तर्क है मेरा।
ठीक है।
दूसरी चीज, उस समय सोसाइटी इवॉल्व हो रही थी, तो हंटर गैदरर्स होते थे
हाँ जी। अच्छा।
जो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, जो शिकार किया उसको मार के खा लिया, जो पेड़ पौधे से मिला खाने को वो खा लिया, फल फूल, और इधर ख़त्म हो गया, आगे चले गए अपने साथ, ठीक है।
का हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो वो पीरियड जो है वो हंटर गैदरर का कहलाता है। उसके बाद पैस्टोरलिस्ट्स आए जो अपने साथ भेड़ बकरियां पालने लगे, तो यहाँ चरने के लिए जगह नहीं रह गई तो अब आगे गए जहाँ ग्रीन पास्चर है, तो भेड़ बकरी अपने कबीले के साथ एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हैं।
हाँ जी। हाँ। हाँ जी। हाँ जी।
तो वो जहाँ पहुँच गए वो जगह उनकी थी, और फिर वहाँ से वो वहाँ से दूसरी जगह मूव कर, तो ना अफगानिस्तान था, ना पाकिस्तान था, ना ईरान था, ना कुछ था।
सही बात है, उस टाइम पे थोड़ी है कोई रोकने वाला। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो कोई कैसे आया और किस चीज़ पे कब्जा किया जब सब चीज़ एक दूसरे की थी?
एक दूसरे की थी, सही बात है। वो लैंड थी बस एक जहाँ पे लोग आ रहे हैं, रुक रहे हैं, चले जा रहे हैं।
बस, हाँ, और लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। तो हंटर गैदरर्स कई दिशाओं से आए होंगे,
सही बात है। <laughs>
और जो यहाँ के ट्राइबल्स रहे होंगे कुछ, उनसे इंटरमिक्स किए होंगे, और उनसे फिर इंटरमैरिजेस भी हुई होंगी, उनसे कल्चर, खान पान, नॉलेज का आदान प्रदान हुआ होगा।
हाँ जी। हाँ जी। शेयर होगा, सही बात है।
तो तो नई जनरेशन में तो मिक्स डीएनए निकला होगा। तो डीएनए तो यही प्रूव कर रहा है कि हम सब लोग अफ्रीका से आए थे भाई।
अच्छा, हाँ।
जितना भी डीएनए पर वर्क हुआ है, आपको पता ही होगा, नाइन 2019 के पहले तो 92 साइंटिस्ट ने मिलकर के डीएनए की जो रिपोर्ट पब्लिश की है, तो उसकी कुछ चर्चा तो इस बुक में है, मेरी नई बुक में तो उसकी मैंने बहुत चर्चा की है क्योंकि उस पर मैंने काफ़ी जोर दिया है।
हाँ जी। अच्छा।
तो उसमें तो ये है कि भाई डीएनए से तो ये इफ़ एंड बट का सवाल ही नहीं रह गया। सबको मालूम है कि हमारे पूर्वज अफ्रीकन्स थे और अफ्रीका से आए हैं
हाँ।
दुनिया भर में।
हाँ जी।
तो कुछ <laughs> एक रूट से आए, कुछ दूसरे से आए, और कुछ पहले आए कुछ बाद में आए, और आपस में शादी करी और बच्चे पैदा हुए और वो नई जात के निकले।
नहीं, मैं मैं इस पे
तो कौन आर्यन कौन अनार्यन मेरी समझ के तो बाहर है।
हाँ जी। <laughs>
पर अब दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, आपको मैंने बीच में टोक दिया, we'll come to that.
नहीं नहीं, हाँ कोई बात नहीं, मैं इसी के ऊपर बोल रहा था।
जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये कि आर्यन शब्द in general as geographical location use हो रहा है कि जो लोग सेंट्रल अफ्रीका के स्टेपीज से आए थे
अच्छा।
और जो यहाँ के लोग थे वो यहाँ के जंगलों में रहते थे, या साउथ इंडिया के जनजाति जो थी
हम्म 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 हम्म।
वो आए। तो देखिए कोई ऐसा एविडेंस डीएनए से नहीं मिला है कि इन लोगों में इंटरेक्शन नहीं हुआ हो।
अच्छा।
सबके डीएनए में एक दूसरे के वो हैं,
ठीक है।
ठीक है। तो डेफिनेटिव एक चीज़ कही जा सकती है कि there were two waves in which local inhabitants mixed with people from abroad, and one of the wave was nearly 5000 years back.
अच्छा। अच्छा।
कोई ऐसा एक दलाल हैं, बहुत सीनियर Indologist हैं, उन्होंने कहा है कि अगर बाहर से लोग आए होते,
अच्छा।
एक थ्योरी है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन हम लोगों की ओरिजिनल सिविलाइजेशन थी और आर्यंस ने आके उसको डिस्ट्रॉय कर दिया।
अच्छा। ठीक है।
अगर ऐसा हुआ होता तो जब भी इन्वेडर आते हैं और अटैक करते हैं किसी को तो उसके एविडेंस मिलते हैं।
हाँ जी।
अब एविडेंस कैसे मिलते हैं? जैसे ये एविडेंस की अगर कोई अटैक कर रहा है एनिमी, तो लोग घर छोड़ते में जान बचा के जब भाग रहे हैं तो अपने अनाज की बोरी और दरवाजे और खिड़की खोल के नहीं ले जाते हैं साथ।
बिलोंगिंग।
<laughs>
सही सही बात है, नहीं सही बात है, हम लड़े बचेंगे कि ये सब लेके जाएंगे?
तो दरवाज़ा खोलने का टाइम नहीं रहता है।
पॉइंट है। हाँ जी।
तो जो अवशेष मिल रहे हैं
इंडस वैली में,
और मेहरगढ़ में और जो, जो पाँच पाँच सात सात हज़ार बीसी के हैं, उनमें कोई ऐसा एविडेंस नहीं है कि वो लोग एकाएक घर छोड़ के भागे थे,
मेहरगढ़ में, ठीक है। हम्म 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 हम्म। अच्छा।
बल्कि ये भी एविडेंस है कि कुछ समय बाद आकर के वहीं सेटल कर गए
गए और उसके बाद आके गए।
और फिर भी आके वहीं कुछ सेटलमेंट्स हुए।
अच्छा।
तो ये कड़ी मिसिंग लिंक्स हैं कुछ, तो ये समझ में नहीं आता क्या है, और उस पर अलग अलग चर्चाएं हैं। पर ये डेफिनेट है कि आर्यन इन्वेजन थ्योरी
हाँ जी,
जो ये कहते हैं कि आर्यंस बाहर के थे, इंडिया के मूल निवासी और थे, वो आए, इन्होंने इन पे अटैक किया और विजय पाई, इसमें सत्य नहीं,
हाँ जी, सरासर मतलब ये एक प्रोपेगेंडा चलाने की कोशिश की गई है।
इसमें सत्य नहीं है। मैं इसको इतना ही कहना चाहूँगा।
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
<laughs> जी
मैं आपने अभी हमने बात करी इसकी इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में, तो उसके बारे में कुछ बताइए इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में।
जी
ऐसे क्या, क्योंकि आपने जब ये रिसर्च करी है इस बुक की और आपकी जो अभी अगली बुक है, तो उसमें आपको क्या ऐसे चीज़ें पता लगी इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में जो हमें आज की डेट में या तो कम पता है लोगों को या फिर नहीं पता है, या या फिर कोई किसी चीज़ ने आपको अवाक कर दिया हो?
देखिए कई चीज़ें हाँ देखिए ना ना मुझे तो उसमें इन लास्ट सिक्स और एट मंथ्स मुझे इतनी आ, इतने डेवलपमेंट इतने क्विक हो रहे हैं कि पिछले छः आठ महीने की चीज़ों ने बहुत आवाक कर दिया।
अच्छा,
पिछले दो चार साल की तो बात छोड़िए।
अच्छा,
तो देखिए दो, दो चीज़ हो रही हैं। एक तो साइंस बहुत डेवलप कर गई है, अब कार्बन डेटिंग,
हाँ जी, हाँ जी,
underground radar study,
हाँ जी,
study through satellites, ये सब इतनी एडवांस हो गई है कि पूरा प्रोसेस बदल गया है।
हाँ जी, हाँ जी,
पहले हर चीज़ सरमाइज की जाती थी, शायद ऐसा हुआ हो, शायद ये चीज़ चार हज़ार साल पुरानी।
हाँ जी,
अभी तो आपने भेजा और उसकी एग्जैक्ट आपको डेट पता चल गई। अभी आपको नर कंकाल मिला तो आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं कि कौन से पीरियड का था, आपने उसको भेजा और डीएनए से उसको पता चल गया विद इन हंड्रेड ईयर्स की उस टाइम का है ये।
हम्म, उसका कार्बन डेटिंग के पता लग गया। हाँ जी,
तो इसलिए चेंज होना, क्विक चेंज जिसकी बात कर रहा हूँ, स्वाभाविक भी है।
ठीक है।
अब मैं आता हूँ Indo
Indus valley civilisation के ऊपर।
Indus valley civilization.
हाँ जी,
तो जब हम लोग पढ़ते थे इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का कंप्लीट डिस्कनेक्ट माना जाता है वैदिक सिविलाइजेशन से।
अच्छा,
जब हम लोग पढ़ते थे तो पढ़ा ही नहीं जाता था कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम में भी
Vedas का इस अच्छा, उनका कोई धर्म था?
हिंदू धर्म था या उनका कोई धर्म भी था। देखिए ऐसा तो संभव ही नहीं है कि कोई सिविलाइजेशन हो उसका धर्म ना हो, कितना भी रूडिमेंट्री धर्म हो, Religion not धर्म, तो Religion तो हर एक उसका होता है।
धर्म ना हो, धर्म,
अब वो जो बहुत ही बेसिक अफ्रीकन ट्राइब्स हैं वो भी
हम्म,
सोचते हैं कि अरे बिजली चमक रही है तो ये भगवान है। आप हाँ वो तो हाँ हाँ जो भी फिनोमेना नहीं एक्सप्लेन कर सकते हैं आप, हाँ जो भी आप नहीं समझ पाते उसकी आप पूजा करने लगते हैं।
मनुष्य की प्रवृत्ति है इन अ, आसपास के प्रकृति को देख के उसको सरेंडर करना, उसके उसकी पूजा करना। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। ये हर हर वर्ग में, हर उसमें सिविलाइजेशन में दिखा है।
अब देखिए, अगर आपकी खेती एक साल एकदम पकी खेती तैयार है और बाढ़ आ गई तो आप उसको कैसे रोकेंगे?
हाँ जी।
तो आप सोचते हैं कि वो तो कोई देवता है जो आपको कष्ट दे रहा है या तो वो तो स्वाभाविक है।
करेक्ट। हाँ जी।
तो अब Indus Valley Civilization में जो मिला, तो देखिए वो तो बहुत रिसेंट फाइंड है।
हाँ जी। हाँ जी।
ये कम लोग जानते हैं कि till 1900 and odd no one knew about Indus Valley, Harappa वगैरह।
नहीं पता था अभी 1940 या 50s में इसके बारे में ज़्यादा।
वो तो जॉन मार्शल ने वो तो किया ना ना फोर्टीज़ में।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो अब देखिए अगर ये हाल है ट्वेंटीज़ में, तो अगर देखिए अगर ये हाल है तो तब तक तो इंडिया को ये माना जाता था कि इंडिया की कोई सिविलाइजेशन ही नहीं है,
40s में शायद। आ,
जब ब्रिटिश रूलर्स थे।
वो तो Aryan Invasion Theory को पुश करते थे कि
तो तब तक तो ये था ही नहीं कि इनकी कोई सिविलाइजेशन है।
हाँ जी।
जब वो एक्सीडेंटली मिला, और आपको शायद पता हो, वेरी इंटरेस्टिंग कि कैसे मिला, वो लाहौर कराची रेलवेज लाइन ले करी जा रही थी और उसमें वो जो पत्थर डाले जाते हैं कि ट्रैक मूव ना करे, बेलास्ट जिसको कहते हैं, वो कलेक्ट करना एक प्रॉब्लम हो रही थी।
अच्छा। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। अच्छा।
तो जो ब्रंटन साहब थे वो इंजीनियर, तो उन्होंने एक गांव के पास देखा कि वो बहुत सारी पुराने खड़े पड़े हुए, तो उन्होंने उसी के ईंट तोड़ तोड़ के डालने शुरू कर दिए।
हाँ जी। अच्छा।
That turned out to be Harappa.
अच्छा।
Can you imagine?
Hmm.
So it was as accidentally as, but till that time nothing was known. तो फिर वहाँ पर फिर वो शायद जॉन फ्लीट ने वहाँ पर एक टेराकोटा सील मिली, तो उन्होंने कहा यहाँ पर तो वो है।
हाँ जी। अच्छा।
फिर वो जो माउंड था उसकी खुदाई हुई और फिर उसमें से पूरा हड़प्पा निकला।
अवशेष है किसी चीज़।
And when you know Harappa, अगर आप ये भी मान के चलें, अब तो आईआईटी की रिसर्च ये प्रूव कर रही है कि वो पाँच हज़ार साल बीसी का है।
हम्म।
अब आप सात हज़ार साल पहले की बात कर रहे हैं।
हाँ जी।
सात हज़ार साल पहले एक सिटी है जिसमें हर रोड 90 डिग्री पर
हम्म।
बाइसेक्ट कर रही है, जिसमें डबल स्टोरीड बिल्डिंग है, जिसमें ईंट जो है वो बेक्ड ईंट है, कच्ची ईंट नहीं है,
हाँ जी। हाँ जी।
जिसमें ड्रेनेज सिस्टम कवर्ड है, जो बॉम्बे में भी आज तक नहीं मिलता है, hundred percent covered, hundred percent covered drainage system.
उस समय, और वो भी पूरे प्रॉपर
सात हजार साल पहले की बात कर रहा हूं,
सात हजार साल पहले
आप समझिए, जब most of the world was living in jungle,
एक सभ्यता ऐसी थी।
तो अगर वो इतने इवॉल्व थे,
हाँ जी,
अब 90 डिग्री का जो एंगल है या जो उनके डबल स्टोरीड घर हैं, bathrooms are on first floor.
हाँ जी,
Can you imagine? Why would somebody build bathroom on first floor 7000 years before? तो वहां से ड्रेनेज सिस्टम बनाना पड़ा।
हाँ जी,
और वो अगर आप वो जो आजकल मेसन्स यूज करते हैं ना, वो एक डोरी में नीचे बॉब लटका होता है जिससे देखा जाता है कि सीधी
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ, वो सीज सीज करने के लिए।
तो अगर वो आप करिए तो perfectly vertical wall,
अच्छा, perpendicular to the ground.
so they had access to that.
हाँ सर, एक सेकंड रुको।
We are losing the light. Can we just add that too?
तो वहां पर ग्रीक गॉड भी लगे हुए हैं,
अच्छा,
वो क्राइस्ट भी लगे हैं, गौतम बुद्ध भी हैं,
अच्छा,
शिव जी भी हैं, देवरा बाबा भी हैं। तो this is Sanatan Dharma,
accepting the best of everything.
everything. हाँ हाँ,
नहीं मतलब पॉइंट बहुत अच्छा बोला आपने। हम अपने आप को बस ऐसे पट्टी लगा दे रहे हैं आंखों में कि
बस। अरे जो चीज़ इतनी बड़ी है, आप कहते हैं मैं नहीं, मैं छोटा बनना चाहता हूँ। What स्टूपिडिटी।
<laughs>
अरे go and tell the world that how big you are.
सही बात है, सही बात है। जो जो एक मूल आधार है सनातन का, और लोगों को डर इस बात का लगता है कि उनका धर्म खतरे में है।
अरे
कैसे हो सकता है, वो सनातन है, मतलब
यार मैं तुम्हें बताता हूँ कि जब मेरा जो नई बुक है, एक
आने वाली है।
तो जो आ रही है वो, वो नहीं, इसके बाद वाली जो है जिस पर मैं वर्क कर रहा हूँ, दैट इज ऑन इस्लाम।
हाँ जी, उसके बाद। अच्छा, हाँ जी, अच्छा,
अरे भाई, द थिंग इज कि तुम इस्लाम के पीछे क्यों पड़े हुए? जब औरंगजेब ऐसा आदमी जब पचास साल इंडिया को रूल, उनचास साल रूल किया उसने, और जितने बड़े इंडिया पे उसने रूल किया, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद पहली दफ़ा उतना बड़ा रूल था, you know.
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, अच्छा,
हाँ, चंद्रगुप्त मौर्य का कंट्रोल में उतना इंडिया था या उसके बाद औरंगजेब।
हाँ जी।
जब उसके टाइम में ही couldn't convert India into an Islamic country, तो जब डेमोक्रेसी है तो कोई कर देगा। <laughs>
<laughs> <laughs>
मुझे ये बताओ तुम, डज इट मेक सेंस कि जब रूलर है जो ये कह रहा है कि मैं तुमको कन्वर्ट करके छोड़ूंगा, और वो वो नहीं,
नहीं, वो नहीं कर पाया, उसका इतना बड़ा साम्राज्य बन चुका है, वो नहीं कर पाया।
नहीं सारी गवर्नमेंट मशीनरी जिसके हाथ में है, जो आपको हर तरह की लालच दे रहा है, हर तरह की प्रताड़ना, हर तरह का कष्ट, हर तरह की price, who is coaxing you in every possible manner, और तब तो आपने कन्वर्ट नहीं किया, गांव वालों ने नहीं कन्वर्ट किया, शहर वालों ने किया।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जो अनपढ़ जिनको हम समझते हैं उन्होंने फिर भी अपना धर्म नहीं बदला।
बहुत बहुत सुंदर बात कही आपने ये।
किसने बदला? तो अब ये मुझे बताओ कि अब हम लोग बदल देंगे? <laughs>
अब तो हमारे पास बल्कि ऐसी ऐसी कथा, ऐसी ऐसी बुक्स हैं समझने के लिए।
अरे प्रिसाइज नहीं नहीं, तो ये तो सब, ये तो बोगी है ना, this is a bogey that we have created. Anyway let's start.
नहीं नहीं, स्टार्ट स्टार्ट है, कंटिन्यू करो आप।
So so what I am saying कि this is amazing thing. So I refuse to believe when people talk like this कि a religion which is so large hearted. देखिए वर्ल्ड में खाली दो एक्सेप्शन है जहां मुस्लिम रूल रहा हो, 800 साल तक मुस्लिम रूल रहा है इंडिया में।
हाँ जी,
हुँ?
हाँ जी,
मेरे पास एक चार्ट मैंने प्लॉट किया है कि लैंड मास कितना कितना कंट्रोल हुआ है।
अच्छा,
तो 800 साल में से 600 साल तो they were controlling hardly 40% of India
ठीक है, ठीक है,
area wise है। It was only for less than 200 years that more than 40%.
वो थोड़ा सा बड़ा, ठीक है,
पर मैं ये कह रहा हूँ कि 800 साल से बहुत कम जहाँ जहाँ रूल रहा, ईरान में तो बहुत कम रूल रहा, पूरा ईरान ज़ोरेस्टर पारसी धर्म से बदल करके इस्लाम कर दिया।
हम्म,
यूरोप में जहाँ जहाँ गए, अरब कंट्रीज में गए, सबको उन्होंने इस्लाम बना दिया,
हाँ जी,
with exception of Spain
okay,
which became Islamic but it got back to Christianity.
हाँ जी,
खाली वो एक्सेप्शन है, और इंडिया एक्सेप्शन है जो इस्लामिक बने ही नहीं।
हाँ जी।
और आप ये बोगी कर रहे हैं कि नहीं इंडिया में अरे हम लोग तो मुसलमान, अरे इतना अपने धर्म पर विश्वास नहीं है।
सनातन है, विश्वास करो, विश्वास रखो, कुछ नहीं होने वाला।
अगर तुम्हें अपने धर्म पर विश्वास है तो इतना तो मालूम होगा कि जब वो लोग नहीं कर पाए by force, when they were ruling you, when that madman Aurangzeb was ruling you for 50 years, 49 to be exact, when India didn't get converted into a majority, भूल जाओ 90%, इक्यावन परसेंट भी मुसलमान नहीं बने इंडिया में।
हाँ जी, तो आज कैसे बन सकते हैं?
तो आज कैसे हो जाएंगे? तो ये तो आप डेलिबरेटली मिस इन्फॉर्मेशन वो कर रहे हैं।
ये बस डराने की कोशिश की जा रही है।
नहीं नहीं, या आपको धर्म में विश्वास नहीं है अपने, दोनों में से एक चीज तो है ही भाई।
हाँ जी,
तो मैं तो कोई कैसे बदल देगा भाई?
ये तो प्रश्न ही नहीं उठता।
जो जो पांच हजार साल से चली आ रही है आप उसको कह रहे हैं बदल जाएंगे, <laughs> इम्पॉसिबल। और जो इतना स्ट्रांग जिसकी वैल्यूज हैं भाई, देखो इसकी वैल्यूज बड़ी स्ट्रांग है, तो वो बात है।
हाँ जी,
तो हम लोग बात कर रहे थे
हम बात कर रहे थे Indus Valley Civilization में कि
Indus Valley Civilization की। तो देखिए उसमें रिमार्केबल चीज़ है, being an engineer again you know I get fascinated कि उस टाइम में टेढ़ी मेढ़ी दीवार नहीं बना रहे हैं, परफेक्ट परपेंडिकुलर दीवार, वर्टिकल दीवार बन रही है।
हाँ जी,
और जो वाटर एग्जिट सिस्टम है वो भी उसी के साथ दीवार के साथ लगा हुआ, कवर्ड, वो भी, वो नाली भी कवर्ड है, वो जब ज़मीन पर जा रही है तो कवर्ड है, और जो ये सब शहर के बाहर ले जाई जा रही है नाली।
हाँ जी,
व्हाट परफेक्ट सिस्टम. जो लार्जेस्ट हॉल, असेंबली हॉल है, दस हजार स्क्वायर फीट का।
हाँ जी, दस हज़ार स्क्वायर फीट। हम्म,
आज से सात हजार साल पहले कोई दस हजार स्क्वायर फीट का असेंबली हॉल बना रहा है। कितनी इवॉल्व सोसाइटी रही होगी जहां, देखिए सोसाइटी सिविलाइज तब मानी जाती है जब people try to get together, उसी को सिविलाइज माना जाता है ना।
सद्भावना के साथ अगर हम कहें तो रहना चाहिए।
नहीं, लोग तो तभी साथ इकट्ठे होंगे ना, बैटल फील्ड पर होंगे या ऐसे होंगे।
सही बात है, सही बात है, सही बात है,
तो इतनी इवॉल्व सोसाइटी थी जहां लोग ये समझते थे कि एक शहर में दस हज़ार स्क्वायर फुट की ज़रूरत है जहां लोग इकट्ठे बैठ सकें।
पॉइंट है।
सो दिस इज, अच्छा ग्रेनरी बनी हुई है कॉमन कि जहां ग्रेन स्टोरेज होगा, जो आज F C I Food Corporation of India कर रही है।
तो उसको ठंडा कैसे रखते थे अगर हम, क्योंकि
I will like to know.
अच्छा, और रखते थे ठंडा क्योंकि वो तो वही एक तरीका है खाने को प्रिजर्व कर रखने का।
अरे भाई, अरे नहीं नहीं, देखिए कि सड़ नहीं रहा है, सही से स्टोर कर रहे हैं, तो देखिए तो कितनी इवॉल्व सोसाइटी रही होगी।
सही बात है, कुछ ना कुछ सिस्टम ज़रूर होगा। हम्म,
अब वो सोसाइटी जिसकी अनफॉर्चुनेटली जो टेराकोटा सील्स हैं वो हम लोग डिसाइफर नहीं कर पा रहे कि कौन सी भाषा है। So that is the biggest mystery.
हाँ, Manuscript नहीं समझ पा रहा।
हाँ, तो अब वो नहीं समझ पा रहे हैं, अब वो नहीं समझ पा रहे तो बहुत सारी चीज़ें पहेली बनी हुई हैं।
हाँ जी,
अगर वो चीज़ समझ में आ जाए तो सडनली बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी।
करेक्ट।
पर एक चीज़ तय है कि उन लोगों को लिखना पढ़ना आता था, तभी तो उन सील के ऊपर लैंग्वेज लिखी हुई है ना।
कुछ ना कुछ लैंग्वेज ज़रूर लिखी है जो ये आसपास के लोगों को समझ में आती है।
तो अगर लोगों को समझ में नहीं आएगी तो क्यों कोई लिखेगा, कोई पढ़ने वाला भी होगा।
हम्म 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 हम्म
और वर्ल्ड सिविलाइजेशन की अगर हिस्ट्री पढ़ो तो उसमें एक चीज़ क्लियर हो जाती है वो ये कि पढ़ाई लिखाई का सबसे पहला यूज़ होता है जब कॉमर्स होता है।
सही बात है, पैसा के लेन देन,
कुछ लेन देन है तो उसका रिकॉर्ड रखना है।
रिकॉर्ड रखना है। सही बात है।
तो वही सील मिली है सीरिया वगैरह में,
सेम मैन्युस्क्रिप्ट में।
वही।
अच्छा, ट्रेड होता था।
तो इसके मतलब सीरिया से उनका लेन देन था। तो इतनी इवॉल्व सोसाइटी थी।
हाँ जी।
अच्छा, वहाँ पर we are more concern about religion, जो हम लोग का वो है।
हाँ जी।
तो देखिए वहाँ पर तीन ऐसी चीज़ें मिली हैं जो हमें उनके धर्म के बारे में बताती हैं।
अच्छा।
एक तो मिली है, एक आदमी बैठा है, एक छोटी सी मूर्ति है, योगिक मुद्रा में बैठा है, आलती पालती में, पालथी लगा के, और उसके सिर पर जटा है, पर दो सींग भी उसको दिखाए जा रहे हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
हम्म, हो सकता है वो क्राउन हो, उसका एक से ज़्यादा मुंह है,
अच्छा। अच्छा।
नॉट वेरी क्लियरली विजिबल, पर, पर वो बैठा है योगिक मुद्रा में with ithyphallic. Now ithyphallic in Hindi would mean कि uh, उसका लिंग जो है ऊर्ध्वाकार है,
और मतलब?
इन एरेक्ट पोजीशन।
अच्छा, ठीक है।
तो उस टाइम में फैलस वर्शिप बहुत कॉमन थी हर सोसाइटी में, क्योंकि फर्टिलिटी वाज वेरी इंपॉर्टेंट,
पैलेस वर्शिप मतलब हमारे लिंक की।
शिश्न की। हम्म, हम्म।
अच्छा, ठीक है।
तो ये कई सोसाइटीज़ में, कई सिविलाइजेशंस में था। तो एक तो वो मूर्ति मिली है, उसके आसपास दिखाया है उन्होंने कुछ वाइल्ड एनिमल्स को।
अच्छा।
तो लोगों का ये मानना है कि वो रुद्र का रूप है, शिव का रूप है, पशुपति, पशुपति का जो, पर उसके अगेंस्ट ये आर्ग्यूमेंट जाता है कि पशुपति और शिव जो पशुओं के पति कहलाते हैं, रक्षक कहलाते हैं, उनके आसपास डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स रहते हैं।
हम्म, हाँ जी।
जो वो इथिफेलिक फिगरीन है, उसके आसपास जो एनिमल्स दिखाए गए हैं वो गेंडा है, शेर है, शिव जी के आसपास वो नहीं होते हैं।
हाँ, सही बात है।
तो, तो it is not with certainty, पर ये पॉसिबल है कि उसी से इवॉल्व किए हों रुद्र, ऐसा माना जाता है।
सही बात है।
तो रिलीजियस बिलीफ के बारे में एक तो ये चीज़ हुई।
ठीक है।
दूसरी चीज़, कई रिंग्स और फैलिक स्टोन्स मिले हैं,
अच्छा।
which again indicate towards society which believed in phallic worship और वजाइनल वर्शिप, जो कि क्रिएटिविटी के लिए होता है।
अच्छा। अच्छा।
यिंग यांग चाइनीज सिविलाइजेशन में, एज you must be knowing, हाँ हाँ, वो जो होता है।
वो पुरुष और प्रकृति अगर हम बोले।
तो अब इससे ज़्यादा कुछ आ, नहीं मिलता, पर कुछ कुछ ऐसे आ, भी स्ट्रक्चर मिले हैं जो पूजा स्थल लगते हैं।
ओके। हम्म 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 हम्म।
तो ऐसा माना जाता है कि वो लोग पूजा करते थे। एक प्रीस्ट जो बड़ा भव्य मूर्ति मिली है, वो एक शॉल ओढ़े हुए है, पर वो खंडित है, तो शायद उसको खंडित किया गया।
हाँ जी। हाँ जी।
So apparently there was an uprising against the priest ruler, but all these are conjectures.
हाँ जी।
तो हम लोगों को जब तक we'll have to wait till it is deciphered.
जब तक अच्छी तरीके से हम उसकी लिपि समझ पाए।
हाँ हाँ, पर यह तय बात है कि बड़ी इवॉल्व सोसाइटी थी, वरना इस तरह के घर नहीं बना सकती। उनको ज्योमेट्री का भी नॉलेज थी, उनको अरिथमेटिक की भी नॉलेज थी, उनको राइटिंग की भी नॉलेज थी। और देखिए जो literacy is connected with, directly connected with rationality.
हाँ जी। हाँ जी। Okay.
तो ऐसा आ, आ, माना जाता है कि बिना लिटरेसी के रैशनैलिटी नहीं आती और बिना रैशनैलिटी के बाकी चीज़ें नहीं आती ना। तो आ, उन लोगों में लिटरेसी थी। अब एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन ये है कि अगर वैदिक सिविलाइजेशन उसके बाद की है
हाँ जी। हाँ जी।
तो वैदिक पीरियड में लिखा क्यों नहीं गया, हर चीज़ मौखिक क्यों रही?
हम्म।
दूसरी चीज़, अगर वैदिक सिविलाइजेशन उसके बाद की है तो वैदिक पीपल घर बना के क्यों नहीं रहते थे, जबकि उनसे हज़ार साल पहले लोग इतने खूबसूरत टाउनशिप्स में रहते थे।
Indus valley सिविलाइजेशन। हाँ जी।
वैदिक पीरियड में जो भी चर्चा आती है ऋग्वेद वगैरह सब पढ़ने से या वैदिक लिटरेचर, वो ये पता चलता है कि दे वर पास्टरलिस्ट्स।
हाँ जी। हाँ जी।
पास्टरलिस्ट मतलब जो भेड़ बकरियां चराते थे, एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, ट्रैवल करते थे।
हाँ जी। हाँ जी।
वैदिक Religion भी एक तरह से पोर्टेबल Religion है ना, कि आप जहाँ भी पहुँचे, मंदिर तो आपको बनाना नहीं, आपने एक वेदी बनाई चार फीट बाई चार फीट की, शुरू में तो उतनी होती थी, वो बाद में सोम वगैरह में साठ फीट वाली वेदी बनी है।
हाँ जी।
तो छोटी सी वेदी बना ली, उसमें लकड़ी ला के रखी और आपने यज्ञ कर लिया, आपकी पूजा हो गई, ना मूर्ति की ज़रूरत है ना किसी चीज़ की।
हाँ जी। हाँ जी।
तो इस फॉर्म में था Religion. तो ये लोग तो ट्रेवल करते रहते थे।
सही बात है।
Now the question is this कि एक सोसाइटी जो शहर बना के रह रही है, जो अपना ग्रेन स्टोर कर रही है, इसके मतलब खेती भी करती थी, तभी तो ग्रेन स्टोर करेगी।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
<laughs> तो वो सोसाइटी रिट्रोग्रेड कैसे हो गई,
हाँ जी। रेट्रोग्रेड मतलब?
पीछे कैसे चली गई?
अच्छा।
क्योंकि पास्टरलिस्ट सोसाइटी सेटल करे ये तो होता है, पर सेटल्ड सोसाइटी <laughs>
सोसाइटी पार्शलिस्ट क्यों जाएगी फिर, क्यों घूमने क्यों जाएगी वो? पर इसका इसका मतलब सबसे आ, मेरा एक अभी थॉट ये आ रहा है कि हम ऐसा कह सकते हैं क्या कि ये अलग अलग सभ्यताएं थी, ये सभ्यता ऐसी थी जो उसके साथ शायद कांटेक्ट में ना आ पाई, क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन जहाँ पे हम देखें।
आपने बहुत बहुत बढ़िया आपने सवाल किया है और यही एक बहुत बड़ी डिबेट है। तो उसमें लोग ये कहते हैं कि ये दोनों डिस्कनेक्टेड थे।
अच्छा, दोनों डिस्कनेक्टेड थे।
हाँ, पर इसी में इन्वेजन थ्योरी आती है। दूसरे लोग ये कहते हैं ये जब आए वैदिक पीपल तो इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया इंडस पीपल को।
हम्म।
इस संदर्भ में मैंने आपसे कहा था कि इसलिए डिस्ट्रॉय नहीं किया कि अगर किसी को आप डिस्ट्रॉय करेंगे तो वो दरवाज़ा वगैरह उखाड़ के <laughs> आप समझ रहे तो हाँ, तो इसलिए ये कहना, ये सब कंजक्चर हो गया, ये आप अंदाज़ा लगा रहे हैं।
<laughs> और वापस नहीं आएगा।
तो इसमें काफ़ी अंतर है। एक और ये कहा जाता है कि जो इंडस वैली के लोग थे वो वहाँ से ये सब छोड़ के इसलिए मूव कर गए क्योंकि वेदर चेंज कर गया, रिवर का कोर्स चेंज हो गया।
जी
तो एक अमेरिकन Indologist हैं, उनका नाम फेयर सर्व है, बड़े Fairserv, I hope I I remember the name correctly.
जी।
तो वो बड़ी मल्टीफैसेटेड पर्सनालिटी थी।
हम्म।
तो वो हॉलीवुड में उन्होंने पिक्चर भी बनाई और इंडोलॉजी के भी बड़े ज्ञानी थे और न्यूयॉर्क म्यूज़ियम के वो क्यूरेटर भी थे और वो अमेरिकन स्पाइंग एजेंसी में भी एज स्पाई रहे कई साल तक।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
तो बड़ी कलरफुल पर्सनैलिटी थी।
हाँ हाँ हाँ। हाँ जी।
तो उन्होंने एक बहुत बढ़िया काम किया, उन्होंने एक मॉडल क्रिएट किया कि अच्छा हड़प्पा में इतने कमरे हैं, इतने वो हैं, तो इतने लोग रह रहे होंगे, इतने लोग रह रहे हैं तो इनको इतने आ, किलो अन्न की ज़रूरत होती होगी और इतनी ज़मीन है वहाँ, तो क्या ऐसा हो सकता है कि that land was not able to support.
किस चीज़ का? हाँ जी। अंदाजन।
So he prepared a mathematical model, very complex mathematical model, and he worked out कि no, this is not possible कि they left because of.
ठीक है ठीक है।
तो इस तरह की कई चीज़ें हैं, तो बहुत थ्योरीज हैं, पर कोई कॉन्क्रीट रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता कि क्या डिस्कनेक्ट या कनेक्ट है between Indus Valley Civilization and Vedic civilization.
Vedas.
दूसरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि उस टाइम तक तो इंडस वैली सिविलाइजेशन खाली वहीं तक मिलती थी, अब तो राखी गढ़ी और यहाँ पर गुजरात और एक्सटेंडिंग अप टू कौशाम्बी, वहाँ तक मिल रहे हैं स्ट्रक्चर्स। तो इसके मतलब वो जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी वो बहुत फैली हुई थी, वो उतने नैरो एरिया में नहीं थी।
मेरा हाँ, कंटिन्यू करो, सॉरी।
हाँ, तो इसलिए कुछ भी कहना विथ सर्टेनिटी उचित नहीं होगा।
अभी के लिए मुश्किल है। हम्म। तो हाँ, तो यहाँ पे एक सवाल बहुत बहुत देर से आप जब भी बात कर रहे हो तो एकदम से क्लिक हुआ मुझे। द्वारका के बारे में जब हम बात करते हैं तो द्वारका का जो ख़त्म होने का समय है, जब श्री कृष्ण जी जब धरती छोड़कर निकल जाते हैं और द्वारका द्वारपाल जितने भी द्वारकाधीश जो थे वो आपस में आ, आपस में यादव वंश नष्ट कैसे होता है, आपस में एक दूसरे को मारते हैं और बाढ़ आ जाती है।
हाँ हाँ हाँ
ये एक बताया जाता है, है ना, जो महाभारत के अंत में भी इसका जिक्र है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो क्या ये आप इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो एंड हुआ और जो ये है, इसके बीच में कोई कनेक्शन देखा जा सकता है?
देखिए, मैं आपसे एक बात स्पष्ट कर दूं कि जो हम लोग अभी तक बात कर रहे हैं वो प्योरली रिसर्च की बात कर रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
आ, मैं धर्म की बात अभी धार्मिक मान्यताओं की बात नहीं कर रहा हूँ।
ठीक है,
हाँ, अब अगर आप धार्मिक मान्यता से जाएं तो राम या कृष्ण या हम लोगों का जो कालावधि है
हाँ जी,
अलग अलग इम्पोर्टेंट इवेंट्स की, वो तो कई लाख वर्षों में कहते हैं वो लोग। तो वो हाँ, मैं उस उसके बारे में एक्सपर्ट नहीं हूँ।
तो ये कनेक्ट नहीं करता, ठीक है,
मैं तो इसके बारे में भी एक्सपर्ट नहीं हूँ, इसका मैं स्टूडेंट हूँ, पर मैं उसमें आ, मेरा ज़्यादा मेरी नॉलेज नहीं है, ना मैंने उसमें ज़्यादा अध्ययन किया है।
हाँ जी,
मैंने महाभारत और रामायण आ, इनका अध्ययन किया है, संस्कृत में भी, हिंदी में भी और गीता का भी।
ठीक है, हम्म हम्म,
तो मैं धार्मिक पुस्तकें पढ़ता हूँ, मैंने पुराण भी पढ़े हैं, पर मैं मैंने उनको इस दृष्टि से नहीं पढ़ा है कि आ, कि कृष्ण कौन से ईयर में हुए थे।
जी, हाँ जी, इसमें कोई लिंक है कि नहीं?
आप समझ रहे हैं?
अच्छा, हाँ जी,
अगर कोई मुझसे पूछे कि महाभारत का क्या काल था, तो मैं उसको प्योर इंडोलॉजी की दृष्टि से बताऊंगा कि जो एविडेंस है, जो हम लोग के पास एविडेंस है, that may not be sufficient, पर उस एविडेंस के हिसाब से Mahabharat was रफली little before beginning of Christian era, मतलब क्राइस्ट के पहले की है, तो मतलब 2000 साल से पुरानी है।
अच्छा,
वो 10,000 साल पुरानी है ये मैं नहीं कहूँगा, उसका कोई एविडेंस नहीं है। हो सकता है 10,000 साल पुरानी हो, पर जो अभी एविडेंस है उस हिसाब से दो सवा दो हज़ार साल पुरानी है महाभारत।
हम्म,
उसमें जो गीता है उसकी एज डिफरेंट है इंसिडेंटली।
अच्छा,
हाँ, उसी तरह रामायण की भी। अब जो वश उनकी रामायण है संस्कृत में,
वाल्मीकि रामायण।
Valmiki Ramayan, I am sorry.
हाँ जी।
तो हाँ, तो जो वाल्मीकि रामायण है ये भी 2000 बीसी के, ये माना जाता है कि अब 2000 बीसी कह रहा हूँ, अब क्रिश्चियन एरा से या तो स्लाइटली पहले की है या जस्ट देन की है।
नहीं नहीं, कोई आसपास की दो हज़ार साल पुरानी,
हम्म।
दो हज़ार साल पुरानी है।
हाँ, तो ये मान के इंडोलॉजी में जो भी एविडेंस हुआ है वो इस बेसिस पर चलते हैं।
हाँ जी,
हम्म।
ठीक है।
मैं धार्मिक एविडेंस गलत है ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ, मैं केवल ये कह रहा हूँ कि इंडोलॉजी का जहाँ तक वो है और रिसर्च का सवाल है, वो वही बात करती है जो जिसका क्लियर एविडेंस है।
इसके साथ अभी लिंकिंग सवाल है,
उस हिसाब से द्वारिका का अगर हम कृष्ण का और महाभारत का पीरियड 2000 से 2500 वर्ष पहले का माने या 3000 वर्ष पहले का भी माने, तो उसके पहले का नहीं हो सकता। हम्म।
ठीक है, समझ गया।
जी,
<laughs> बहुत हैवी हो गया आज का सेशन, बट हाँ मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा आपका ये थॉट। मैं आपके अ, एक छोटा सा सवाल, अ, इस मतलब ये आउट ऑफ द टेंजेंट है, बट मेरे को बस ऐसे ही थॉट आ रहा है बीच में, तो मैं सोच रहा हूँ पूछ लूँ आपसे, आप एस्ट्रोलॉजी में विश्वास रखते हैं?
कोई भी। हाँ हाँ बिल्कुल। मैं पर्सनली नहीं नहीं
हम्म, आप, आपका खुद का वो है, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, नहीं आप नहीं मानते कि जो कॉस्मोस है या फिर जो प्लैनेट्स हैं वो?
नहीं नहीं मैं पर्सनली बिल्कुल नहीं, ना ना, मैं ऐसा नहीं है। देखिए, मैं आपसे एक बात स्पष्ट कर दूं, साइंस में मेरा अगाध विश्वास है, पर साइंस, बहुत से लोग ये मुझसे कहते हैं कि अरे आपका साइंस में विश्वास है तो साइंस से ये चीज़ एक्सप्लेन करिए, वो चीज़ एक्सप्लेन कीजिए।
हाँ जी,
मैं आपको एक बहुत छोटी सी चीज़ बताता हूँ और उससे आपके सब प्रश्नों के उत्तर <laughs> मिल जाएंगे।
हाँ जी,
तो जब मैं मैंने पहला मास्टर्स इंजीनियरिंग में किया तो मैं नौकरी करने चला गया था आ, कुछ दिनों के लिए बेंगलोर, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स।
हाँ जी, अच्छा, हाँ जी,
तो तब तक हम लोग के इंस्टीट्यूट में डायरेक्टर जो आए वो नासा में काम करते थे, वो आ गए और हम लोग के इंस्टीट्यूट में ज्वाइन किया। और उनका वर्क बहुत था स्पेस कम्युनिकेशन वगैरह पर।
हाँ जी, माइक थोड़ा सा पास कर लीजिए।
तो मैं उस वजह से चला आया, फिर से मैंने एम टेक दूसरा ज्वाइन किया।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
आ, तो वो बहुत ही बड़े साइंटिस्ट थे।
हम्म,
तो जो अपना वो लेक्चर स्टार्ट करते थे
अच्छा,
तो उनका फर्स्ट लेक्चर में वो एक चीज़ कहते थे, बड़ी इंटरेस्टिंग, वो मैं जीवन भर कभी नहीं भूलूंगा। तो ये कहते थे कि देखिए, Electronics is study of flow of electrons, उसी को इलेक्ट्रॉनिक्स कहते हैं, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को। तो बोले कि we have assembled here to study the engineering of flow of electrons. So we will try and see कि how radar works, uh, how televisions work, how space communication is done, how uh, rockets behave when they are going out of Earth's atmosphere.
हम्म हम्म हम्म।
तो ये सब कहते थे कि हम लोग ये सब इलेक्ट्रॉनिक्स से ही समझ सकते हैं,
जी।
और because we understand electronics so well, that's why we are able to control these things, ठीक है।
सही बात है।
पर बोले कि we do not know yet why a positive charge attracts a negative charge, nor do we know why a positive charge repels a positive charge.
<laughs> हम्म।
जो सबसे बेसिक चीज़ है वो साइंस नहीं समझती,
बस पता है कि होता है, पर क्यों होता है?
तो you accept it. तो science never claims that it can explain everything,
hmm.
but science only says कि we try and explain things, but when we explain things it's a good way of explanation, it is not random. तो जो आपका प्रश्न है, तो एस्ट्रोलॉजी में ये नहीं कह रहा हूँ कि एस्ट्रोलॉजी में करेक्ट होता है या नहीं होता है।
नहीं, समझ गया।
देखिए, मेरे आ, साथ में हॉस्टल में एक आ, रह, आ, मेरे बड़े प्रिय मित्र थे, डी एस माथुर।
हम्म हम्म।
उन्होंने यूनिवर्सिटी में टॉप किया था मैथ्स में, एम ए Mathematics में। उसके बाद आई ए एस ज्वाइन कर लिया उन्होंने, और उन्होंने पांच या छह किताबें लिखी हैं एस्ट्रोलॉजी पे।
हम्म।
तो वो Mathematics के इतने brilliant student, secretary to government of India, बड़े रैशनल आदमी, उनका उसमें अटूट विश्वास है, और वो बताते भी रहते हैं, कह रहे देखो ये होगा वो होगा।
हाँ जी।
तो मैं केवल ये कह रहा हूँ कि I do not understand those things, so I can not comment on that.
जी। ठीक है।
पर अ, अभी तक science has not been able to fully understand how astrology works.
हाँ जी।
Science में एक चीज़ ज़रूरी है कि चीज़ की रिपीटेबिलिटी होनी चाहिए।
मतलब वो रैंडम नहीं होना चाहिए।
अगर हाँ, science is essentially pure maths ना।
सही बात है।
अब अगर आप टू प्लस टू है तो आपके लिए भी होगा, मेरे लिए भी होगा, इनके लिए भी होगा, न्यूयॉर्क में भी होगा, मून पर भी होगा, हर जगह टू प्लस टू होगा।
हर बार टू प्लस टू होगा। सही बात है।
तो वो चीज़ समझ में आ सकती है। अब एस्ट्रोलॉजी में ये कभी ये नहीं हो पाता है, बल्कि मैंने तो कई दफ़ा ऐसे ही हाफ सीरियसली जब लोगों ने कहा कि नहीं नहीं वो बहुत अच्छे वो हैं, तो मैं उनसे कहता हूँ ठीक है, मैं पांच सवाल आपसे पूछूंगा, आप तीन का सही जवाब दे दीजिए।
हाँ जी।
तो सवाल है कि पाँच में से पाँच का कोई जवाब दे सकता है क्या? अगर आप पाँच दफ़ा मुझसे पूछेंगे दो प्लस दो क्या होता है, तो मैं आपको करेक्ट जवाब दूंगा।
सही बात है।
तो इसलिए जो प्रोफेसर घोष कहते थे कि science doesn't claim that it knows everything, as a matter of fact it doesn't know some basic things.
हाँ जी।
Why positive charge? <laughs> So that explains.
Attracts a negative charge. हम्म, सही बात है। ख़त्म करते हैं आज का पॉडकास्ट। थैंक यू दोस्तों हमारे पॉडकास्ट यहाँ तक सुनने के लिए। मुझे पक्का यकीन है कि आपने कुछ ना कुछ इस पॉडकास्ट से ज़रूर सीखा ही होगा। बाकी अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम अक्षित है और मैं एक क्वेस्ट पे निकला हूं अपने प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए, और मुझे पक्का यकीन है कि आपको भी आपके प्रश्नों का उत्तर इस क्वेस्ट में मिल ही जाएगा। तो बस जुड़े रहिए। मैं हूं आपका अक्षित भैया, हमारे चैनल का नाम है Stories With Akshit. मिलते हैं अगली वीडियो में।